Hello students, welcome to G1 classes. आज का यह video polytechnic diploma 2nd year के उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा जो स्टूडेंट्स चाहते हैं कि Building Construction में आपके सही नंबर आएँ, अच्छा मार्क्स आएँ और एक आप अच्छा स्कोर बना पाएँ। तो polytechnic डिप्लोमा 2nd year का 3rd semester civil branch का भवन निर्माण एक सब्जेक्ट है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बच्चों को जो है हार्ड लगता है। पेपर में काफ़ी ज़्यादा बैक आने की संभावना होती है, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से, केवल एक वीडियो के माध्यम से आप अपना यह डर खत्म कर लोगे। यहाँ पर आपको भवन निर्माण, Building Construction के सभी important question with solution, solution भी आपको यहाँ पर दिया गया है। आपको कोई भी बुक, कोई भी मॉडल पेपर उठाने की जरूरत नहीं है, केवल आप इस एक वीडियो से अच्छा स्कोर कर सकते हैं। सभी स्टूडेंट्स जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हमारा यह पूर्ण विश्वास है कि आप इस वीडियो के माध्यम से Building Construction में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। Please support G1 classes. तो आज का एक क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि नींव के अभिधारणा एवं उसके उद्देश्य समझाइए। तो नींव की अभिधारणा और उसके उद्देश्य समझाइए। तो यहाँ पर आपको नींव की अभिधारणा दी गई है। तो पहला है भार का समुचित विवरण। देखिएगा यहाँ पर हम आपको हेडिंग के माध्यम से बता रहे हैं और आपको उसमें जो भी लिखना है वो हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो आपका अगर क्वेश्चन आएगा नींव के अभिधारणा एवं उद्देश्य समझाइए, तो आपको इन हेडिंग को याद रखना है, ठीक है। तो नींव की अभिधारणा में आप हेडिंग डालोगे पहला भार का समुचित विवरण। जब आप भार का समुचित विवरण डालोगे तो आप उसमें थोड़ा सा एक लाइन दो लाइन लिख दोगे। भार के समुचित विवरण में क्या लिखना है कि नींव संरचना के भार को अवभूमि के पर्याप्त क्षेत्रफल पर समान रूप से फैला देती है। नींव संरचना के भार को, नींव जो है वो संरचना के भार को जो भी भूमि है उसकी घिरी हुई उसके पर्याप्त क्षेत्रफल के समान रूप से फैला देती है, जिसमें भूमि अत्यधिक भारित यानी कि ओवरलोड नहीं होने पाती, ठीक है। तो भार का समुचित विवरण जो है इसका मतलब यही है कि जो नींव संरचना है उसका भार है उसको जो है भू-, वो अब भूमि के पर्याप्त क्षेत्रफल पर पूरी तरीके से फैला देती है और जहां पर दीवार या फिर कोई भी कंस्ट्रक्शन स्ट्रक्चर है वो खड़ी होती है तो वहां पर भूमि पर ओवरलोड नहीं होता। नेक्स्ट है समतल ठोस आधार।
इसमें लिखोगे समतल जन संरचना के निर्माण के लिए एक समतल एवं ठोस धरातल प्रदान करती है क्या? नींव। और दीवार को खिसकने से रोकती है, यानी कि दीवार जो है खिसकती नहीं है, झुकने या फिर पलटने से रोकती है। अधः संरचना को संभाल, अधः रचना को संभालना, कहने का मतलब यह है कि अधः रचना के प्रयोग किए गए निर्माण पदार्थों को भार आने पर इधर उधर खिसकने से वह रोकती है, यदि हम अधः रचना को संभालने की बात करें। असम निषदन रोकना, असम निषदन में आप लिखोगे कि नींव अवमृदा, नींव अवमृदा पर इसकी सुरक्षा धारण क्षमता से अधिक भार नहीं आने देती तथा क्या करती है, संरचना को नीचे धंसने या फिर इसके असम निषदन को रोकती है। स्थिरता प्रदान करना, क्योंकि नींव भूमि तल के कुछ नीचे बनाई जाती है, अतः यह संरचना को स्थिरता प्रदान करती है और बाढ़, आंधी, तूफान के प्रकोप से इसको जो है खिसकने से बचाती है। ठीक है, तो ये थे नींव की अवधारणा और इसमें आपको इस तरीके से लिख देना है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं इसी में उत्तम नींव की आवश्यकताएं, क्योंकि इसमें उद्देश्य लिखा हुआ है तो उत्तम नींव की आवश्यकताएं या फिर इसके उद्देश्य क्या-क्या हैं। तो एक अच्छी नींव के निम्नलिखित आवश्यकताओं की पूर्ति करनी चाहिए। कौन-कौन सी? एक तो गुरुत्व केंद्र की, गुरुत्व केंद्र को ध्यान में रखना चाहिए। इसमें क्या होता है कि स्थिरता के लिए नींव और अधिरचना के गुरुत्व केंद्र एक ही ऊर्ध्वाधर रेखा में स्थित होने चाहिए, तभी हमारा जो है भवन निर्माण जो है वो सही तरीके से हो पाता है। भाव, भार का अंतरण, भार का अंतरण में क्या होता है कि यह संरचना जो भी हम निर्माण कर रहे हैं उसके द्वारा अध्यारोपित चल व अचल भारों को अवमृदा पर कुशलता से स्थानांतरित कर दें। निर्माण व्यय की आवश्यकता, निर्माण व्यय को ध्यान में रखें। कैसे? इसके निर्माण पर व्यय कम आए यानी कि लागत कम आए और यह स्थानीय उपलब्ध निर्माण सामग्री से बनाई जा सके जो भी वहां पर सामग्री मिलती है। ठीक है, अतिरिक्त भार की बात करें तो भविष्य में यदि एक आधी मंजिल ऊपर उठानी पड़े तो नींव पर अतिरिक्त भार को सहन करने के योग्य बनानी चाहिए। जो भी हमारी नींव हम बनाएंगे उसमें हम फ्यूचर के लिए पहले ही सोच लें कि आगे अगर हम इस पर एक मंजिल दो मंजिल और खड़ी करेंगे तो उसको जो है उसी आ, उसी प्रकार से आप बनाएं। ठीक है, एक बार बन जाने पर नींव में परिवर्तन करना कठिन और जोखिम भरा होता है, उसके बाद नींव में परिवर्तन नहीं होता, इसलिए आप पहले ही नींव को मजबूत तरीके से बनाएं। कुप्रभावों से सुरक्षित रखें। कैसे? यह बाढ़, सीलन, कीटाणु या फिर वायुमंडलीय कुप्रभाव के प्रकोप से सुरक्षित रहें, इसका आपको आवश्यकता से ध्यान रखना चाहिए। तो यह थे हमारे बिल्डिंग के जो भी भवन निर्माण है उसकी आवश्यकता यानी कि अभिधारणा और उद्देश्य।
नेक्स्ट आता है फिक्सर तथा फास्टनर्स क्या है। फिक्सर्स तथा फास्टनर्स क्या है, इसको आपको बताना है। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बार पूछा जा चुका है और इस क्वेश्चन के अब की बार भी आने की संभावना इसलिए है क्योंकि इसमें बार बार क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन देखने को मिल रहा है और जो क्वेश्चन बार बार देखने को मिलता है उसके ज़्यादा आने के चांसेस होते हैं। ठीक है, तो देखते हैं कि फिक्सर्स और फास्टनर्स क्या होते हैं, इनके बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए, दरवाजे और खिड़कियों को जकड़ने या फिर खोलने, ठीक है, जकड़ने, खोलने या फिर बंद करने के लिए हमें जो है आवश्यक होती है बंधकों की। ठीक है, बंधकों की आवश्यकता होती है, तो उसी का हम वर्णन करने वाले हैं। देखिए, यह बंधन मृदु इस्पात या फिर पीतल, एल्यूमिनियम या फिर किसी आदि धातुओं के बनाए जाते हैं। ठीक है, जैसे फिक्सर्स और फेस्टन्स क्या हैं, जैसे कब्जे। ठीक है, कब्जे में क्या है, यह पल्लों की चौखट में जड़ने के काम आते हैं, पल्लों के चौखट में जड़ने के काम आते हैं, ध्यान रखिएगा कब्जे। और ये किसके, लोहे, पीतल, एल्यूमिनियम आदि धातुओं के बने होते हैं। यह 50 से 125 mm माप के बनाए जाते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और कब्जे कौन कौन से होते हैं, एक तो होता है पार्लियामेंट्री कब्जा, ठीक है, पार्लियामेंट्री कब्जा या फिर गारमेंट या टी कब्जा बोलते हैं, पट्टी कब्जा या आरोही टक्करी कब्जा। ठीक है, तो ये कब्जे होते हैं, इनको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है बोल्ट। बोल्ट में क्या लिखोगे, दरवाजे खिड़कियों को बंद रखने के लिए बोल्ट लगाए जाते हैं। ठीक है, और इसमें क्या क्या होते हैं, चटखनी होती है, बैरल चटखनी होती है, छपका कुंडा होता है, बेलन कुंडी और हुक, इनको आप याद रखिएगा बोल्ट में। ठीक है, हैंडल या फिर कुंडे की बात करें, यह दरवाजे व खिड़कियों के पल्ले पर लगाए जाते हैं और दरवाजे के बाहरी दो, बाहर जो है दो हैंडल और भीतर जो है एक हैंडल लगाना आवश्यक है, इसका आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, स्टॉपर या फिर हम कर, लिखते हैं पटरोक, स्टॉपर या फिर पटरोक, डोर स्टॉपर जो जिसे बोलते हैं, तो यह तेज हवा व अन्य कारणों से पल्लों को अचानक एवं तेज आवाज से बंद होने से रोकने के काम आता है। ठीक है, जिसको हम बोलते हैं स्टॉपर। तो स्टॉपर के मुख्य जो नाम है वो क्या-क्या है, कहाँ-कहाँ पर क्या-क्या यूज होते हैं। मुख्य स्टॉपर वो है लकड़ी का गुटका यूज करते हैं, रबर स्टॉपर होता है, हुक या फिर छल्ला यूज करते हैं, फ्लोर स्टॉपर होता है, बेल स्टॉपर होता है, ठीक है, और कैसमेंट स्टे होता है, कैसमेंट स्टे, इन सभी को आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, बात करते हैं डोर क्लोजर। डोर क्लोजर में आप क्या लिखोगे, उच्च कार्यालयों या फिर अस्पतालों, नाचघरों, वातानुकूलन में रखें इसको और इनके पीछे जो है डोर क्लोजर लगाया जाता है। ठीक है, देखिए उच्च कार्यालयों यानी कि बड़े-बड़े कार्यालय जो होते हैं, अस्पताल होते हैं, नाचघर होते हैं, वातानुकूलित भवनों के कपाट सामान्यतः स्वतः बंद स्थिति में अगर रहें तो उनके लिए हमें पीछे डोर क्लोजर लगाना पड़ता है।
ठीक है, तो डोर क्लोजर जो है इस तरीके से काम करता है। इनके पीछे डोर क्लोजर लगाया जाता है और इससे दरवाज़ा खुलता है जब तो स्वतः धीरे धीरे बंद होने लगता है। ध्यान रखिएगा, डोर क्लोजर जो है स्प्रिंग युक्त होता है और हाइड्रोलिक प्रकार के होते हैं। ठीक है, इसमें लिक्विड होता है जिससे कि वह काम करता है। ठीक, नेक्स्ट आता है संगमरमर की फ्लोरिंग हेतु विनिर्देश लिखो। संगमरमर की फ्लोरिंग हेतु विनिर्देशन हमें देना है, तो इसको आप बताइएगा। देखिए, जो संगमरमर होता है उसकी फ्लोरिंग हेतु विनिर्देश क्या है, आइए देखते हैं। एक तो है टोराजो या फिर मार्बल फर्श। टोराजो या फिर मार्बल फर्श, तो ये फर्श जो हैं आवासों, कार्यालयों और अस्पतालों के लिए उचित होते हैं। ये सुंदर आकर्षक दिखते हैं और अत्यधिक आधुनिक जो युग है, आज का जो टाइम है, इनका सबसे ज़्यादा निर्माण किया जा रहा है। ठीक है, तो इसे हम जो है मार्बल फर्श भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मार्बल फर्श भी कहते हैं। और एक बात और बता दें दोस्तों आपको, जो आपको इसमें थोड़ा सा और लिख देना कि फर्श की जो ऊपरी सतह है उसके डाले गए टोराजो मिश्रण में भाग एक भाग जो है सफ़ेद और या फिर रंगीन सीमेंट द्वारा दो तीन भाग मार्बल चिप्स या फिर हम बोलते हैं कि चूर्ण रहता है। ठीक है, मार्बल चिप्स की अधिकता से सतह पर लगभग 80 परसेंट तक यही दिखाई देता है। ठीक, इस तरीके से इसलिए जो है ये ज़्यादा आकर्षक होता है। निर्माण की बात करें तो देखिए, निर्माण में क्या करते हैं कि सर्वप्रथम आधार के रूप में 10 से 15 सेंटीमीटर मोटी चूना कंक्रीट या फिर ईंट के टुकड़े डालकर कुटाई कर देते हैं, जिसको हम बोलते हैं गांव में रोड़ी डालना। ठीक है, नींव में हम क्या करते हैं, रोड़ी डालते हैं। उसके बाद आधार सतह के ऊपर 2 से 2.5 सेंटीमीटर मोटाई के एक अनुपात दो अनुपात चार या फिर तीन अनुपात एक अनुपात तीन अनुपात छः के अनुपात में सीमेंट कंक्रीट को मिला करके एक अनुपात तीन सीमेंट मसाला डालकर खुरदरा ही छोड़ देते हैं। ठीक है, और यह जो है टेराजो के लिए आधार का काम करता है। ठीक, यही जो है टेराजो के लिए आधार का काम करता है दोस्तों। बात करते हैं आगे, तो टेराजो मिश्रण एक भाग सफेद या फिर रंगीन सीमेंट या फिर दो या दो या फिर तीन भाग मार्बल चिप्स या फिर चूर्ण का बना होता है। टेराजो तल के सूख टेराजो तल को हम क्या करते हैं, हम सूखने देते हैं और सूखने के बाद चार पाँच दिनों तक इसकी जो है तराई करते रहते हैं। इसके बाद सतह की घिसाई कार्बोंडम पत्थर या फिर घिसाई मशीन से की जाती है और घिसाई में सतह चमकने लगती है, जो इसे हम पानी से धो करके साफ कर लेते हैं। अब यदि फर्श छिद्र, फर्श में छिद्र दिख रहा हो, यदि फर्श में छिद्र दिख रहा हो तो उसकी भराई जो है हम टोराजो मिश्रण से ही करते हैं। ध्यान रखिएगा, यदि फर्श में कोई छिद्र हो तो उसका जो है भराई हम कैसे करते हैं, टेराजो मिश्रण से करते हैं। ठीक है, इनके गुण पर अगर आ जाएं तो गुण की बात करें तो गुण क्या-क्या होते हैं इसमें। देखिए, यह कठोर जो संगमरमर होता है यह कठोर होता है, मजबूत होता है और टिकाऊ होता है। यह सुंदर, चमकदार और एक अच्छा फर्श दिखने वाला होता है। यह सीलन रोधी होता है, ताप रोधी होता है और घुलन और धूल रोधी होता है। इस पर धूल भी अगर बैठ जाए तो जल्दी साफ हो जाती है। ठीक है, सीलन नहीं आती है और यह जो है गर्मी में तपता नहीं है। इसकी देखभाल कम करनी पड़ती है क्योंकि यह जो है टिकाऊ होता है, मजबूत होता है, अच्छा दिखने में भी होता है। ठीक है, देखिए ये आपका फिगर है टेराजो फर्श का। ठीक, यहाँ पर क्या होता है, चूना कंक्रीट है। ध्यान से देखिएगा इस फिगर को, यहाँ पर चूना कंक्रीट है, कहाँ तक 30 सेंटीमीटर, ठीक, 10 से 10 से 15 सेंटीमीटर मोटी चूना कंक्रीट की यहाँ पर हम लगाते हैं। ठीक है, और यहाँ पर देखिएगा इस तरीके से ये जो है निर्माण होता है। यहाँ पर हम जो है कहते हैं ना कि मतलब 14 इंच की दीवार हम करते हैं पहले। देखिए यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा चौड़ाई तक हम जो है चूना कंक्रीट पत्थर बिछाएंगे, उसके बाद जो है उस पर दीवार करेंगे। ठीक है, जैसे अगर ऊपर जाकर के 9 इंच की हमें दीवार करनी है तो 14 इंच का हमें जो है यहाँ पर दीवार करनी होती है, उसके ऊपर बीम डालना होता है। ठीक है, जैसे ये डीपीसी है, ये हुआ डीपीसी। ठीक है, और ये 2.5 से 5 सेंटीमीटर मोटी डीपीसी होती है। ठीक है, जब इसके ऊपर हम जो है दीवार खड़ी करते हैं। ठीक, 2.5 से 3.8 सेंटीमीटर पतली टेराजो मिश्रण हम यहाँ पर लगाते हैं, जिसको हम जो है बीम बोल सकते हैं। ठीक है, बीम टाइप हम इसको यहाँ पर लगाते हैं। तो ये होता है हमारे पास टेराजो फर्श। ठीक, इस तरीके से। लेकिन आप फिगर को ध्यान से बना करके देखिएगा और जो है अपने प्रैक्टिस करिएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट आपके सामने है इसके अवगुण क्या क्या हैं, इसके डिमेरिट्स क्या क्या हैं। तो देखिए यह महंगा होता है, बस इतना आप ध्यान रखिएगा, यह महंगा होता है। कुशल कारीगर को ही इसको लगाना चाहिए, किसी भी कारीगर से आप इसको नहीं लगा सकते जिस, जिसको कोई वो काम ना आता हो, क्योंकि यह महंगा मिलता है। आप वैसे भी किसी ऐरे गहरे कारीगर से जिसको यह ना आता हो उस पर लगाना मतलब जो है विश्वास नहीं करेंगे। सावधानी इसमें ज़्यादा बरतने लगती है, ज़्यादा बरती जाती है सावधानी जब इसका निर्माण करते हैं, और इसकी जो है मरम्मत कार्य बहुत ही ज़्यादा कठिन होता है। ठीक है, इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को लिखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि साइट पर निर्मित तथा प्रीकास्ट लिंटेल के बारे में हम, हमें बताना है। साइट पर निर्मित तथा प्रीकास्ट लिंटल, जिसको हम बोलते हैं लिंटर, ठीक है, गांव में लिंटर बोलते हैं लेकिन यह है लिंटेल। ठीक है, तो साइट पर निर्मित तथा प्रीकास्ट लिंटेल, इसका हमें एक टिप्पणी टाइप लिखना है, संक्षिप्त इसका परिचय विवरण देना है। तो देखिए लिंटलों का निर्माण, लिंटलों का निर्माण जो है, देखिए आरसीसी लिंटल होते हैं, उनका निर्माण दो प्रकार से किया जाता है। पहला है पूर्व निर्मित लिंटल और दूसरा है तत्स्थानिक लिंटल। ठीक है, तो ये कैसे होता है आइए पढ़ते हैं। जब समान पाट के दरवाजों खिड़कियों के लिए बड़ी संख्या में एक ही माप के लिंटल डालने दर, दरकार हों तो पूर्व निर्मित लिंटल उत्तम रहते हैं। यदि दो मीटर पाट तक के लिए आसानी से ढाले जा सकते हैं और इसका उसको ऊपर उठाकर उसको ऊपर उठाकर उसके ऊपर रखे जा सकते हैं, जैसे कि हमारे जो पुराने लिंटर हैं। ठीक है, इससे चिनाई का कार्य भी निविर्धन चलता रहता है, यानी कि रेगुलर चलता रहता है। ठीक है, अब देखिए एक बात आपको बता दें कि लिंटल तल तक जो चिनाई है उसके पहुंचने पर पूर्व निर्मित लिंटल दीवार में टिकाकर चिनाई कार्य ऊपर उठाया जाता है और पूर्व निर्मित लिंटलों की ढलाई उत्तम होती है क्योंकि सतह की फिनिशिंग समतल व साफ होती है और व्यय की भी कम मात्रा हमें जो है देखने को मिलती है। फर्माबंदी की कम आवश्यकता पड़ती है और लिंटल के सेट होने पर काम रोकना नहीं पड़ता। ठीक, लिंटलों का पूर्व निर्माण तराई करके तैयार रखा जाता है और पूर्व निर्मित लिंटलों में जो ध्यान देने योग्य बात है वह इस्पात का मुख्य छड़ों को स्थिति तथा तली का ज्ञान होना चाहिए कि इस्पात जो इसमें सरिये लगे हुए हैं उनके बारे में जानकारी। ठीक है, बड़े पाटों के लिए लिंटल परिच्छेद काफी भारी हो जाते हैं, अतः इनको पुनर्निर्मित करना तथा उठाकर दीवार पर टिकाना एक जोखिम भरा कार्य होता है। अतः दो मीटर से अधिक पाट वाले लिंटल तथास्तिक तथास्तनिक भी बेहतर रहते हैं, जो कि दो मीटर से अधिक हैं वे जो हैं तथास्तनिक बेहतर रहते हैं। ठीक है, देखिए पूर्व निर्मित लिंटल में विशेष ध्यान देने वाली बात यही है कि जो उसके सरिये होते हैं लिंटल के, उसको हमें जो है अच्छी जानकारी होनी चाहिए कि वह कैसे और किस तरीके से कब मजबूत रहते हैं। ठीक, इस तरीके से आप इसमें लिखेंगे। नेक्स्ट है आपके सामने कि रूफ ट्रीटमेंट पर एक नोट लिखिए। ये रूफ ट्रीटमेंट क्या होता है, इस पर आपको एक नोट लिखना है दोस्तों। रूफ ट्रीटमेंट याद रखिएगा। देखिए रूफ ट्रीटमेंट क्या है, चपटी छतों को चयन रहित बनने के लिए अधिक सावधानी बरतनी पड़ती है। जब दोषपूर्ण पदार्थों का छत निर्माण में प्रयोग किया जाता है अथवा छत की ढाल आवश्यकता से कम होती है तो वर्षा का पानी जो है उस पर एकत्रित होने लगता है और धीरे-धीरे छत के भीतर वह पानी प्रवेश कर जाता है। इससे हमारी छत जो है पानी को चुरा लेती है और फिर वो पानी जो है हमारे घरों के अंदर टपकने लगता है।
ठीक है, तो छत को डालते समय कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। वो कौन कौन सी सावधानियां हैं कि चपटी छतों को चूने से बचाने के लिए, चयन से बचाने के लिए हमें क्या-क्या उपाय करने चाहिए। तो परिणाम स्वरूप छत सीलनग्रस्त हो जाती है और टपकने लगती है। चपटी छतों को चयन रहित बनाने के लिए निम्न उपाय करने चाहिए। कौन-कौन से उपाय हैं, आइए देखते हैं। छत का उत्तम तथा जल रोधक मटेरियल से निर्माण करना चाहिए, अच्छे से अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए ताकि वर्षा जल शीघ्र बहकर छत के नीचे चला जाए। नेक्स्ट है, छत के जल की निकासी के लिए उचित संख्या में बरसाती नल लगाने चाहिए और प्रत्येक 30 मीटर स्क्वायर छत क्षेत्र पर 15 सेंटीमीटर व्यास का एक पाइप लगाना आवश्यक है। छत पर बिटुमिन कोट या फिर बिटुमिन फेल्ट अथवा दोनों का प्रयोग करना चाहिए। बिटुमिन गर्म करके एक पॉइंट सात zero kilogram one metre square की दर से 1.70 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर की दर से छिड़कना चाहिए और बिटुमिन फेल्ट में बिटुमिन फेल्ट के सिरों पर चढ़ाव 8 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट है छत तथा पैरापिट। ध्यान रखिएगा, हम आपको बता रहे हैं छत तथा पैरापिट के संगम पर सीमेंट कंक्रीट का जो अर्धगोला फिलेट है वह लगानी चाहिए। ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपके सामने है कि भवन का उन्मुखीकरण क्या है, यह आपको बताना है। भवन का उन्मुखीकरण आपको पता है दोस्तों, भवन का उन्मुखीकरण क्या होता है। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। भवन का उन्मुखीकरण, कि भवन का उन्मुखीकरण क्या है, ओरिएंटेशन जिसको हम बोलते हैं, भवन का उन्मुखीकरण कैसे करें। देखिए, सूर्य की दैनिक स्थिति, वायु प्रचलन और वर्षा की दिशा उसकी दृष्टि के ध्यान में रखते हुए भवन को भौगोलिक दिशाओं के अनुसार स्थापित करना भवन का अभिविन्यास कहलाता है। देखिए, भवन यानी कि जो भी हम बनाते हैं, अपना घर बनाते हैं, भवन निर्माण करते हैं, तो उसकी दिशा को ध्यान में रखते हुए उसका निर्माण करना चाहिए। बारिश की दिशा, वर्षा की दिशा किस तरीके से होती है और सूर्य को, सूर्य की धूप, ठीक है, कैसे किस तरीके से वायु का प्रवाह होता है, उसको सभी को ध्यान में रखते हुए हम जो है भवन का निर्माण करते हैं। उत्तम दिक्विन्यास से जहां प्रकृति की देन वायु, धूप, वर्षा तथा प्रकाश अधिकतम लाभ उठाया जा सके, वहां पर आप भवनों का निर्माण करिएगा। ठीक है, देखिए जो भी हमारे भवन होते हैं उनका निर्माण हम किस तरीके से करें।
जब सूर्य निकलता है तो उसकी धूप जो है हमारे घर में जाती है तो वातावरण थोड़ा शुद्ध हो जाता है। ठीक है, इस तरीके से आप जो है अपने तरफ से लिख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा लिखने के लिए है। ठीक है, सूर्य की दैनिक स्थिति दिन पर दिन कै, स्थिति कैसे बदलती है, वायु प्रचलन वर्षा वर्षा की दिशा कैसी होती है, उसको ध्यान उसको ध्यान में रखते हैं। ठीक है, उसके अनुसार स्थापित करना चाहिए जिससे कि सूरज की किरणें, सूरज की धूप हमारे मकान में आ सके, हवा जो है हमारे मकान में आ सके। ठीक है, इस तरीके से वहां पर इनके दुष्परिणामों के भवन को सुरक्षित बनाया जा सकता है। और विस्तृत चर्चा जो है वो इस तरीके से होती है कि अगर उत्तर को हम जो है क्या करेंगे, उत्तर को उसका भवन का मुख करते हैं तो देखिए चौदह घंटे गर्मी में, चौदह घंटे गर्मी में यानी कि पूर्व से पश्चिम की तरफ जब सूर्य जाता है तो चौदह घंटे तक गर्मी में इसका असर हमें दुष्परिणाम देखने को मिलता है। ठीक है, अब यदि दक्षिण की तरफ करते हैं तो दक्षिण की तरफ को चौदह घंटे सर्दी में हमें जो है इसका दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो देखिएगा जैसे जैसे सूरज जो है इधर से इधर जाता है, ठीक, तो उसी तरीके से धूप भी चलती रहती है। तो उत्तम दिग्विन्यास में जहां प्रकृति की देन वायु, धूप, वर्षा और प्रकाश अधिकतम लाभ उठाया जा सके, वहां इनके दुष्परिणामों से भवन को सुरक्षित बनाया जा सकता है। ठीक, भौगोलिक स्थिति कौन-कौन सी है? भौगोलिक स्थिति का मतलब यह है कि धूप और वायु, ये भौगोलिक स्थितियां हैं, तो धूप और वायु हमारे घर में पर्याप्त मात्रा में आ सकें, उसका हमें ध्यान रखना होता है। ठीक, तो देखिए भौगोलिक स्थिति में हम क्या करें। भवन का दिग्विन्यास करते समय उस स्थान पर सूर्य की स्थिति, दिन में इसकी किरणों की दिशा एवं वर्ष भर चलने वाली हवाओं की दिशा का गहरा अध्ययन आवश्यक होता है जब हम इसका निर्माण करते हैं। जहां पर ग्रीष्म ऋतु में सूर्य की तेज धूप तथा लू से भवन को अत्यधिक गर्म होने से बचाने की चेष्टा करनी चाहिए और वहां सर्दी के मौसम में इसी धूप का प्रवेश भवन में आवश्यक हो जाता है। ठंडी हवाओं के प्रकोप से भवन निवासियों को बचाने का उपाय करने चाहिए जब हम इसका निर्माण करते हैं। धूप की बात करें तो भारत एक गर्म देश है और घनी आबादी और तंग गलियों में स्थित मकानों को छोड़कर वहां मकानों में धूप की कमी नहीं रहती। प्रयत्न यह किया जाता है कि मकान के अंदर अत्यधिक धूप तथा सूर्य की किरणों का प्रवेश रोका जा सके, परंतु प्रातः काल में सूर्य की किरणें कम गर्म होती हैं, स्वास्थ्यवर्धक होती हैं, आनंददायक होती हैं, तो यह हमारे घर में प्रवेश करना चाहिए, ऐसी हमें चेष्टा करनी चाहिए।
ठीक है, वायु की बात करें तो भवन में ताजी हवा का संचारण आवश्यक है। हवा जो है, जो जब चलती है प्राकृतिक रूप से तो वह हवा हमारे मकान में पर्याप्त रूप से जानी चाहिए। प्रातःकाल में मंद मंद बहती हवा स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है, परंतु जब दोपहर को गर्म हो जाती है जो अच्छी नहीं लगती। तो भारत में आठ महीने हवा प्राय दक्षिण पश्चिम दिशा में चल बहती है और चार महीने जब सर्दी होती है तो इसका प्रवाह अधिकतर उत्तर पूर्व की तरफ हो रहता है। परंतु इन चार महीनों में सर्दी के कारण हवा को अधिकतम आवश्यक नहीं माना जाता। तो भवन के जो अप्रभाव की दिशा है वो निर्धारण करते समय इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि कब हमें हवा को किस तरीके से हमें भवन को निर्माण करना है, कि कब हमें जो है भवन में हवा का प्रवेश चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन, नींव के क्या उद्देश्य हैं, मिट्टी की धारणा और अक्षमता की विवेचना की। यदि मिट्टी की धारणा क्षमता है, मिट्टी की धारण क्षमता है, उसकी जो है आपको विवेचना कर नींव के बारे में आपको बताना है। देखिए, नींव जो है वो मकान की आधारशिला होती है, भवन की आधारशिला होती है। ठीक है, तो नींव के उद्देश्य क्या क्या है देखिएगा। नींव के उद्देश्य हैं संरचना को मजबूती प्रदान करना, जो हमारे स्ट्रक्चर है उसको मजबूती प्रदान करना, भार को बांटना, सहायक पदार्थों को हिलने से रोकना और संरचना के लिए एक मजबूत पृष्ठ तैयार करना, यही नींव के उद्देश्य हैं। मृदाओं के भार धारण क्षमता क्या होनी चाहिए, किस तरीके से हम उसको देखेंगे, तो आइए देखिए। भार धारण क्षमता को निम्न दो प्रकार से व्यक्त किया जाता है। एक तो होता है चरम धारण क्षमता, चरण धारण क्षमता, और दूसरा होता है सुरक्षित धारण क्षमता। चरम धारण क्षमता में क्या आता है कि नींव के नीचे की जो मृदा है उस पर संरचना का भार आता है और अब मृदा की चरम भार धारण क्षमता उस अधिकतम भार को कहते हैं जो मृदा बिना बिना फिसले, ठीक है, बिना फिसले नीचे को धंसे या फिर दरार पड़े सहन कर जाए। और यह धारण क्षमता टन प्रति वर्ग मीटर, टन प्रति वर्ग मीटर आंकी गई है, यानी कि बहुत ज्यादा वजन होता है। ठीक है, चरण धारण क्षमता से अधिक भार आने पर मृदा नीचे की ओर धंस जाती है और खड़ी हुई जो संरचना है वो गिर जाती है, धराशायी हो जाती है। सुरक्षित धारण क्षमता की बात करें, सेफ बियरिंग कैपेसिटी की, तो सुरक्षा की दृष्टि से यह अति आवश्यक है कि मृदा को इसकी चरम धारण क्षमता तक कभी भी भारित न किया जाए और चरम धारण क्षमता को सुरक्षा कारक जिनका मान दो से चार लिया जाता है हमेशा, उससे भाग देकर मृदा की सुरक्षित धारण क्षमता निर्धारित कर लेनी चाहिए मकान बनाने से पहले, निर्माण करने से पहले। नींव के अधिकल्पन के लिए यही सुरक्षित क्षमता ली जाती है जो कि इस फॉर्मूले पर आधारित है, चरम धारण क्षमता अपॉन सुरक्षा कारक।
ठीक, तो सुरक्षा की दृष्टि से यह अति आवश्यक है कि मृदा की इसकी चरम धारण क्षमता तो कभी भी भारित न किया जाए और मृदा की धारण क्षमता मृदा के कणों की सघनता पर बहुत कुछ निर्भर करती है। मृदा का प्रति घन मीटर जितना अधिक भार होगा उसकी भार क्षम धारण भार धारण क्षमता, भार को सहने की क्षमता उतनी ही अधिक होगी। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा नींव की विफलता के कारणों का उल्लेख। तो नींव की विफलता के कुछ कारण हैं, वो क्या-क्या हैं? पहला है पूर्व निर्मित पूर्व निर्मित संरचना के किसी भार पर नया निर्माण तक तब तक नहीं करना चाहिए जब तक पहले से ही नींव में इनका प्रावधान न हो। नेक्स्ट है भवन के भवन की कुल लंबाई को विभिन्न खंडों में रखकर निर्माण करना चाहिए तथा 30 से 40 मीटर के अंतराल पर दूसरे भाग के प्रसार जोड़ दूसरे भाग के प्रसार को जोड़ डालने चाहिए, यानी कि दूसरे भाग के प्रसार को यानी कि फैलाना चाहिए, दूसरे भाग में चिनाई करनी चाहिए जो भी हमारा भवन निर्माण में चल रहा है। ठीक, यह जोड़ नींव में पैराफीट तक सीधे और साफ जोड़ने चाहिए ताकि यदि भवन के एक भाग का अवस्थापन होता है तो शेष भाग प्रभावित न हो। नेक्स्ट आता है संरचना के विभिन्न ब्लॉक एक दूसरे से अलग प्रसार जोड़ देकर स्वतंत्र रूप से निर्मित करने चाहिए। जहां असम जहां असम अवस्थापन को स्वभावना जहां पर असम अवस्थापन की संभावना हो वहां दीवारों पर कुर्सी तल किंटल या ठीक है, जो वहां पर लिंटर हम बोलते हैं, लिंटर का तल या फिर उसका कुर्सी तल, ठीक है, अंतर्छद तल या फिर प्रतिबल सीमेंट कंक्रीट से 10 से 15 सेंटीमीटर मोटी डालनी चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट की, तो भारी धरणों यानी कि जो भारी धरण होते हैं, बीम होते हैं तथा गार्डरों के सिरों के नीचे प्रबलित सीमेंट और कंक्रीट और यह हम बोल सकते हैं कि पत्थर के टेम्पलेट लगाने चाहिए। अब देखो टेम्पलेट क्या होती है, पत्थर के और या फिर सीमेंट कंक्रीट के, यदि जैसे भी आपको उपलब्ध हो वह उन धरण के नीचे लगानी चाहिए। संरचना के असम अवस्थापन पर दीवारों पर ऊर्ध्व अथवा क्षैतिज दीवारें, जो दरार आ जाती हैं दीवारों में, वो ऊपर को या फिर क्षैतिज दरारें प्रकट होने लगती हैं और कुछ दरारें इतनी महीन होती हैं कि हमको जो है दिखाई भी नहीं पड़ती है।
ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि नमी रोकने के विभिन्न तरीके क्या हैं। स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। नमी रोकने के विभिन्न तरीकों को समझाइए या नमी रोकने के विभिन्न तरीके क्या-क्या हैं। तो देखिए, नमी या फिर सीलन रोकने के प्रयोग किए जाते हैं बार-बार, लेकिन फिर भी अगर सही तरीके से उसका देखभाल ना की जाए तो फिर भी वो क्या होता है, सीलन आ जाती है। तो सीलन रोक, सीलन रोक परख या फिर झिल्ली लगाना जरूरी है। सीलन रोक परत या फिर झिल्ली लगाना बहुत जरूरी है नमी रोकने के तरीके। और इसमें हम क्या लिखेंगे, जो सीलन रोक परत होती है या फिर झिल्ली होती है, इसमें आप थोड़ा सा लिख भी दीजिएगा कि सीलन के स्रोत और दीवार, छत अथवा फर्श के बीच जो सीलन रोक या फिर जल सह पदार्थ की एक या फिर दो परत लगा देनी चाहिए जो सीलन को आगे बढ़ने से रोक देती है। परतें क्षैतिज या फिर ऊर्ध्वाधर स्थिति में कैसे भी आप लगाएँ, लगा सकते हैं। सतह उपचार, सतह उपचार यानी कि सीलन को रोकने के लिए सतह उपचार भी करा जाता है। जैसे दीवारों तथा छतों को, दीवारों तथा छतें जो छत हैं उनकी सतहों पर जहाँ वर्षा का पानी पड़ने से लगातार सीलन बनी रही है, उपचार के लिए उन पर सतह के रंध्र भर जाते हैं, ठीक है, जिससे कि उस पर उपयुक्त जलरोधी पदार्थ का लेप कर दिया जाता है, ठीक है, जिससे उसके जो रंध्र होते हैं, छेद होते हैं, वो भर जाते हैं और सीलन का भीतरी जो भाग में घुसना असंभव होता है, यानी कि भीतर घुसने से रुक जाती है। नेक्स्ट आता है समकालित सील रोधक। समकालित सील रोधक क्या है? समकालित सील रोधक विधि जो है, इस विधि में हम क्या करते हैं, चिनाई का मसाला तैयार करते हैं और कंक्रीट बनाते समय इनके अंदर कुछ विशेष यौगिक मिला दिए जाते हैं जो मसाले या कंक्रीट के रंध्रों में भर जाते हैं और इन्हें जलरोधक बना देते हैं। गुनाइटिंग की बात करें तो गुनाइटिंग क्या है? गुनाइटिंग दीवार तथा, देखिए गुनाइटिंग में क्या आता है कि दीवार तथा फर्श के सीलन ग्रस्त भागों पे, जो भी जहाँ पर भी दीवार में या फर्श में सीलन आई गई है उस पे ग्रस्त भागों में या जोड़ के अंदर सीमेंट, बालू, मसाला वन अनुपात दो या फिर वन अनुपात थ्री के अनुपात में बलपूर्वक संपीड़ित हवा की सहायता से घुसाया जाता है। मसाला सेट हो जाने पर पूर्णतः जल अप्रेष्य हो जाता है तथा सीलन को खत्म कर देता है। और इस क्रिया के लिए सीमेंट गन का प्रयोग किया जाता है जिससे कि जो सीमेंट है वो अंदर तक जा सके।
नेक्स्ट आपके सामने है खोखली दीवारों का निर्माण द्वारा। खोखली दीवारों का निर्माण करा करा देना चाहिए यदि सीलन हमारे मकान में, भवन में आ रही है। देखिए, ये दीवारें बीच में से खोखली होती हैं, जो दो फलकों में बनाई जाती हैं, जिसे बी, जिसके बीच जो है पाँच सेंटीमीटर या फिर अधिक खाली स्थान छोड़ दिया जाता है। इनसे क्या होता है, दीवार में खाली स्थान के कारण बाहर से सीलन अंदर की दीवार तक नहीं पहुँच पाती, क्योंकि बीच में खाली स्थान है। अतः कमरे के भीतर से पूर्णतः सीलन मुक्त हो जाते हैं और खोखली दीवारें ठंड, उष्मा या फिर शोर को भी अंदर आने से रोकती हैं। खोखली दीवारें अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्रों के लिए उपयुक्त हैं, जिससे कि नमी भवन में ना जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिलेगा लकड़ी का फर्श। लकड़ी के फर्श के निर्माण पर संक्षिप्त टिप्पणी, ये आपको मिलने वाला है। तो लकड़ी का जो फर्श है, जिसको बोलते हैं टिम्बर फ्लोरिंग, उसके निर्माण के लिए संक्षिप्त टिप्पणी हमें लिखनी है। तो देखिए, पहला आता है उपयोग। उपयोग की बात करेंगे सबसे पहले। तो देखिए, लकड़ी के फर्श पहाड़ी क्षेत्रों में जहाँ पर जलवायु नम होती है ना, वहाँ पर अच्छी टिम्बर सस्ती आसानी से मिल जाती है। जो लकड़ी होती है वो आसानी से मिल जाती है और सीलनग्रस्त क्षेत्रों से अधिक यह निर्माण किया जाता है। इन फर्शों का नाचघरों, बालरूम, सभा भवन, थिएटर, होटल, स्केटिंग हॉल या फिर प्रयोगशाला, व्यायामशाला इत्यादि में अब खासकर बड़े पैमाने पर प्रयोग किया जाता है। निर्माण की बात करें तो लकड़ी की सीलन से बचने के लिए, लकड़ी को जो सीलन से बचाने के लिए हम यह फर्श भूमि के सीधे संपर्क से दूर रखा जाता है। अतः इसको भूमिगत से कितना एक से 1.5 मीटर ऊपर बनाना चाहिए तथा सील रोक पर, सीलन रोक पर विशेष ध्यान देना चाहिए। जो भी सीलन वहाँ तक पहुँचे उसको नहीं पहुँचने देना चाहिए। ठीक है, ये आपका फिगर है लकड़ी के फर्श का। यहाँ पर चूना कंक्रीट होगा, 60 से 90 सेंटीमीटर यहाँ पर भूतल है, ग्राउंड ग्राउंड लेवल, और 10 से 15 सेंटीमीटर या फिर चूना कंक्रीट यहाँ पर हम डाल देते हैं। ठीक है, ये वायु छिद्र हैं जहाँ पर ये इसका जो सीमेंट का जो गैस होता है, जो वायु वायु होती है वो निकलने के लिए होता है। ऊपर जो है सीलन रोधी रद्दा यानी कि डीपीसी लगा देते हैं, जो ये लगी हुई है डीपीसी है, और उसके ऊपर दीवार खड़ी करते हैं। ठीक है, यहाँ पर लकड़ी का फर्श डाल दिया जाता है और ब्रिजिंग कड़ियाँ लगा दी जाती हैं, जो तीन से चार सेंटीमीटर मोटे पटरे होते हैं, यानी कि वुडन बोर्ड।
ठीक, तो तब हम जो है इसको सिलन से रोक सकते हैं। इस फिगर को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, एक बार बना के देख लीजिएगा। ठीक, चलिए आगे। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन आएगा, विभिन्न प्रकार के मोर्टार क्या हैं और इसका कैसे चुनाव करें। ठीक है, मसाले के गुण, सबसे पहले हम देखेंगे इसमें मसाले के गुण। तो जो मसाले होते हैं जो हम जो चिनाई के लिए बनाते हैं उसका हमें यहाँ पर ध्यान रखना होगा। मसाले के गुण की बात करें तो एक अच्छे मसाले के निम्न गुण होने चाहिए। कौन-कौन से? इसे शीघ्र जमकर कठोर हो जाना चाहिए, ये अच्छे मसाले के गुण होते हैं। इसे सुकार्य, जिसको हम बोलते हैं वर्केबल एवं सुगठ्य होना चाहिए। इसे मजबूत, टिकाऊ एवं जलसह होना चाहिए, यानी कि जल चुराना नहीं चाहिए, नमी नहीं आनी चाहिए। इसे ऐसा होना चाहिए कि इसमें प्रयुक्त अन्य पदार्थ इनके गुणों को प्रभावित न कर सकें और इसकी सामर्थ्य संपीड़न, तनन और अभिलाग, तनन और अभिलाग में पर्याप्त होनी चाहिए। बात करते हैं चिनाई मसाले के प्रकार की। तो चिनाई मसाले का प्रकार जो है, पहला है मिट्टी गारा मसाला। मिट्टी गारा मसाला मतलब यह है कि इसे बचाने के लिए ऐसी मृदा, इसे बनाने के लिए ऐसी मृदा लेते हैं जिसमें उचित मात्रा में बालू एवं चिकनी मिट्टी मौजूद हो। ये तो आप सभी ने देखा होगा, सभी आप इसके बारे में लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी हम आपको बता दें, इसके लिए हम ऐसी मिट्टी लेते हैं जिसकी उचित मात्रा बालू एवं चिकनी मिट्टी मौजूद हो और इसे महीन कर दो तीन दिनों के लिए पानी के संपर्क में रखकर गुथाई या फिर इसका प्रयोग गूंथने में करते हैं। और इसकी पकड़ बनाने, इसे पकड़ बनाने के लिए भूसा मिला देते हैं। पूर्व में इसी का प्रयोग प्राय होता था, आजकल निम्न कोटि के भवनों में किया जाता है। नेक्स्ट है सीमेंट बालू मसाला। सीमेंट बालू मसाले में क्या होता है कि आधुनिक युग में इस मसाले का प्रयोग अधिक किया जाता है, इस तरीके से आप लिखेंगे। और इसमें बालू को विभिन्न अनुपातों एक अनुपात दो, एक अनुपात तीन, अनुपात चार, अनुपात पाँच, अनुपात छः आदि में मिलाया जाता है। या तो एक अनुपात दो में मिलाएंगे, दो अनुपात एक अनुपात तीन में, एक अनुपात चार में, एक अनुपात पाँच में, एक अनुपात छः में, इस तरीके से अलग अलग तरीके से चिनाई की जाती है। इन अनुपातों में पानी मिलाकर मसाला तैयार कर लेते हैं और सीमेंट के प्रारंभिक जमाव, जमाव काल से पहले इन्हें प्रयोग कर लेना चाहिए, यानी कि यह रखा हुआ जमना नहीं चाहिए। चिनाई के लिए एक, एक अनुपात पाँच और एक अनुपात छः प्लास्टर के लिए, एक अनुपात छः लिंटर के लिए एक अनुपात तीन एवं टीप के लिए एक अनुपात दो का मसाला प्रयोग करते हैं। अधिक सामर्थ्य वाली या फिर न रुकने वाली जगहों पर एक अनुपात तीन या फिर एक अनुपात चार का मसाला प्रयोग किया जाता है।
सीमेंट मसाले में चूना, सुर्खी, राख नहीं मिलानी चाहिए, ध्यान रखिएगा बस। सीमेंट मसाले में कभी भी चूना, सुर्खी, राख नहीं मिलानी चाहिए क्योंकि ये सीमेंट के सामर्थ्य को कम कर देते हैं। नेक्स्ट है सीमेंट चूना बालू मसाला। इस मसाले को गज मसाला भी कहते हैं और इसे एक अनुपात एक अनुपात छः या फिर एक अनुपात एक अनुपात नौ के अनुपात में मिलाया जाता है। सबसे पहले सीमेंट बालू को मिलाते हैं और इसके बाद उसमें चूने को मिलाया जाता है। इस प्रकार से बनाए गए कम जो मसाले हैं उनकी सामर्थ्य सीमेंट बालू मसाले के बराबर होती है और इसका प्रयोग प्राय नींव में किया जाता है। बात करते हैं चूना मुर्खी, चूना सुर्खी मसाला। चूना सुर्खी मसाला क्या है? यह बुझे हुए चूने या फिर सुर्खी को मिलाकर चक्की में पीसकर तैयार किया जाता है और इसे एक अनुपात दो के अनुपात में मिलाया जाता है। इनकी सामर्थ्य अधिक होती है और ये बी श्रेणी के कार्यों के लिए ठीक होते हैं। तो यदि आपको मसाले के बारे में आए तो आप इस तरीके से लिखोगे मोर्टार। मोर्टार को इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं मसाला, जो हमारे चिनाई के काम आता है, ठीक है। मोर्टार ही मसाला है, आप कंफ्यूज ना हो, मसाले को ही हम इंग्लिश में मोर्टार मोर्टार कहते हैं। तो मोर्टार भी अगर आ जाए तो वो मसाले की ही बात कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आता है मेहराबों के वर्गीकरण के बारे में बताइए। मेहराबों के वर्गीकरण के बारे में बताइए। तो मेहराबों के वर्गीकरण के बारे में आपको बताना है। देखिएगा दोस्तों, मेहराबों मेहराबों के वर्गीकरण के बारे में बताना है तो हम बात करेंगे डाटों का वर्गीकरण निम्नलिखित आधार पर किया जाता है। डाट या मेहराबों हम बोल सकते हैं। तो डाटों का वर्गीकरण निम्न आधार पर किया जाता है। एक तो होता है आकृति के अनुसार डाटों का वर्गीकरण कैसे करते हैं, आइए देखते हैं। आकृति के अनुसार डाटों का यह वर्गीकरण डाट की ज्यामितीय आकृति पर आधारित होता है और वर्क वक्र की रचना वक्र की रचना के अनुसार अनेक आकृति की डाटें बनाई जा सकती हैं। मुख्य आकृति निम्न होती है, कौन कौन सी? अर्ध गोलाकार या फिर अर्धवृत्ताकार डाट, जिसको बोलते हैं सेमी सर्किल आर्च। वृत्ताखंड या फिर कमानीदार डाट बोलते हैं। समबाहु डाट होती है, दीर्घवृत्ताकार डाट होती है, परवलयिक डाट, चपटी डाट, नालनुमा डाट, त्रिकेंद्रित डाट, चतुष चतुष्केंद्रित डाट, न्यून कोण या फिर लेंसेट डाट बोलते हैं, वेनिसी डाट, नोकदार डाट, न्यून वायु डाट और फिर ओजी डाट। ये सभी जो है डाट के प्रकार हैं, आकृति के प्रकार हैं।
निर्माण के आधार पर डाट जो है कितने पे कौन कौन सी होती है? पत्थर की डाट होती है, ईंट की डाट होती है या फिर कंक्रीट की डाट होती है। निर्माण विधि के अनुसार डाट जो है अनगढ़ डाट और सुगढ़ डाट, ये होती है निर्माण पदार्थ के अनुसार, ये होती है निर्माण विधि के अनुसार अनगढ़ और सुगढ़। विशेष प्रकार के अनुसार डाट जो होती है वो निवारक डाट, जैक डाट, उल्टी डाट, पहिया डाट, ये सभी विशेष प्रकार के अनुसार होती है। नेक्स्ट आपके सामने आता है इसके फोल्डिंग क्या है। इसका फोल्डिंग क्या है, सुंदर चित्र बनाने, सुंदर चित्र द्वारा व्याख्या कीजिए, इसका फिगर बनाना है। तो देखिए इसके फोल्डिंग क्या है और सुंदर चित्र द्वारा इसकी व्याख्या करनी है, क्वेश्चन आया है। तो हम बात करेंगे पाड़ या फिर मचान, पाड़ बोलते हैं या फिर मचान बोलते हैं इसके फोल्डिंग को, ठीक है। देखिएगा ये हिंदी में नहीं लिखा हुआ है, इंग्लिश में नाम है। इसका फोल्डिंग होता है पाड़ या फिर मचान, ठीक है, जिसको हम बात कर रहे हैं। तो आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में नाम पता होना चाहिए ताकि आपको वहां पर कोई भी परेशानी ना हो। यदि आप पाड़ और मचान याद करके गए हैं और आपको लिखा हुआ इस तरीके से आ जाए कि इसके फोल्डिंग, इसके फोल्डिंग की क्या है, लेकिन आप पाड़ और या मचान याद कर गए हैं तो आप जो है वहां पर कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए हम कह रहे हैं कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में आप नाम याद रखिएगा। चिनाई का निर्माण कार्य को एक निश्चित ऊंचाई लगभग 1.5 मीटर तक जमीन पर खड़ा होकर किया जा सकता है, परंतु इस ऊंचाई से ऊपर जमीन पर खड़ा होकर कार्य करना मुश्किल होने लगता है। दीवारों की ऊर्ध्वाधर ऊंचाई बढ़ाने के लिए बॉस, बांस या फिर बल्लियां, पटरी या फिर रस्सियां आदि का प्रयोग करके जमीन की सहायता से जमीन के ऊपर कुछ जो स्थायी संरचना यानी कि प्लेटफॉर्म बनाई जाती है उसी की, उसी ही, उसे ही हम क्या कहते हैं, पाड़ या मचान कहते हैं, यानी कि जिसको हम बोलते हैं पैड। ये पैड नहीं होती, पाड़ बोलते हैं या फिर मचान बोलते हैं, ठीक है, जिस पर मिस्त्री जो है दीवार की ऊंचाई तक चिनाई कर देता है उस पर खड़ा होकर के। तो इस प्लेटफॉर्म का प्रयोग सामानों को रखने, मजदूरों या फिर कारीगरों के बैठने, उठने, खड़े होकर कार्य करने से किया जाता है और यह दीवार के एक तरफ या फिर दोनों तरफ से बनाई जाती है और इन्हें अस्थायी संरचना होने के बाद भी काफ़ी मजबूत बनाया जा सकता है, ताकि ये उस कार्य कर रहे श्रमिकों या फिर कर रहे सामग्री के भर, भार से विचलित ना हो सके, उसको सहन कर सके। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है वैसे वैसे बल्लियों एवं बांस की सहायता से इसकी ऊंचाई बढ़ाते जाते हैं। मचान बनाने के लिए बांस, बल्लियों एवं रस्सियों का प्रयोग करते हैं तो इसे लकड़ी, इसे लकड़ी की मचान कहते हैं। अगर लोहे के पाइप या फिर चादरों का प्रयोग करते हैं तो उन्हें लोहे की मचान कहा जाता है। इनमें रस्सियों की जगह बांधने के लिए नट बोल्टों का प्रयोग किया जाता है, जो लोहे की मचान होती है और ये लोहे की मचान मजबूत होती है, उनकी आयु दोनों अधिक होती है।
बात करते हैं मचान की किस्में। तो पाड़ या फिर मचान जो है निम्न प्रकार की होती हैं, ईंट चिनाई मचान, पत्थर की मचान, नलिका मचान, सीढ़ी मचान, सूची का मचान और गैंट्री, गैंट्रो, गैंट्री मचान, झूला और लटकती मचान, ये सभी जो है मचान की किस्में हैं। ठीक है, जैसे कि हमारे पास ये दीवार है, ठीक है, ये जो है सीमेंट कंक्रीट का आधार है, ठीक है, इसके ऊपर हमने ये जो है दीवार बनाई। अब हमने क्या किया कि दीवार पर यहाँ तक हमने जो है चिनाई की, लेकिन ऊपर जो है मिस्त्री के चिनाई करने का कोई भी मतलब ऐसा सुविधा नहीं है कि ऊपर वह चिनाई कर सके। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर एक बल्ली को गाड़ देते हैं। बल्ली को गाड़ने के बाद यहाँ पर एक बल्ली लगा देते हैं, ठीक है, जिससे कि ये दीवार में फंस जाए, और यहाँ पर एक पटरा रख देते हैं जिस पर सामग्री रखी जाती है और मजदूर या फिर मिस्त्री खड़े होकर के चिनाई कर सकते हैं। इसके ऊपर हम क्या करते हैं, इसके ऊपर फिर ऊपर को हम जो है चिनाई करते जाते हैं। चिनाई करते करते हम यहाँ तक पहुंचे जहां पर मिस्त्री का हाथ फिर से ऊपर नहीं जाएगा, तो हम फिर से एक और मचान बांध देते हैं, ठीक है, एक और मचान बांध देते हैं जिससे कार्यकारी प्लेटफॉर्म बोलते हैं, और फिर से ये ऊपर को चिनाई रेगुलर चलती जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से इस फिगर को ध्यान से देखिएगा कि ये बल्लियां किस तरीके से लगी हुई हैं और किस काम के ये आती हैं। नेक्स्ट आपके सामने है, व्याख्या करनी है किंग क्लोजेट, क्वीट क्लोजेट और हार्टिंग तथा जैम्यूस। तो यहां पर एक आते हैं नर डेली, जिसको बोलते हैं किंग क्लोजेट, किंग क्लोजर। ठीक है, देखिएगा स्टूडेंट्स, किंग क्लोजर, बात यहां पर हो रही है, इंग्लिश के नेम ही हिंदी में यूज हो रहे हैं और यही कारण है कि हिंदी मीडियम वाले अधिक से अधिक नंबर नहीं ला पाते हैं। ठीक है, नर डेली को ही किंग क्लोजर बोलते हैं। ये होती क्या है कि जब किसी ईंट को उसकी लंबाई एवं चौड़ाई में आधे आधे से तिरछे रूप में काटा जाता है तो उसे हम डेली कहते हैं। ठीक है, डेली का मतलब होता है छोटे छोटे टुकड़े। कहते नहीं है कि भाई एक डेली उठा दे जिससे कि जो वहां पर आवश्यकता अनुसार वहां पर रख सके। मादा डेली जिसको बोलते हैं क्वीन क्लोजर, क्वीन क्लोजर जिसको मादा डेली बोलते हैं। तो जब किसी ईंट को उसकी लंबाई के समांतर चौड़ाई के आधे आधे के पूरी लंबाई में काटा जाता है तो उसे मादा डेली यानी कि क्वीन क्लोजर कहते हैं। भरत या फिर भराव जिसको बोलते हैं हियरिंग, और दूसरा है फीलिंग।
दीवार की सम्मुख सतह और पृष्ठ सतह के बीच बने भाग को भरत या फिर भराव कहते हैं। जैम्य क्या होता है? जैम्यस, तो यहाँ पर दरवाजे खिड़कियों की चौखट से सटी दीवार की ऊर्ध्वाधर भीतरी सतह जैम्य कहलाती है। यह चौड़ी होती है। यानी इन फिगर को आप देख लीजिएगा, इन फिगर को आप बना करके आइएगा और ये इतना लिख दीजिएगा, बहुत है आपके लिए। नेक्स्ट आपके सामने है रबल या फिर असलार। रबल तथा असलार चिनाई में क्या अंतर है? देखिए, ढोका बोल दो या फिर रबल बोल दो, ठीक है, रबल या फिर ढोका। जब अनगढ़े या फिर कुछ गड़े पदार्थ पत्थरों के चिनाई की जाती है तो इसे ढोंगा या फिर रबल चिनाई कहते हैं। इस चिनाई के जोड़ असमान व अधिक मोटे होते हैं और पत्थर की सतह भी उबड़ खाबड़ रहती है। रबल चिनाई की गहराई तथा कार्य स्तर के आधार पर निम्न वर्गों के विभाजित किए, निम्न वर्गों में विभाजित किया जाता है, जैसे सूखी ढोका चिनाई, गारायुक्त ढोका चिनाई, चकोर ढोका चिनाई और पत्थर की पिचिंग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास वराश्म या फिर एल्सर चिनाई जो हमने पूछा था। तो जब पत्थरों की विशेष ढंग से गड़ाई करके मसाले से दीवार में लगाया जाता है तो इसे संगामी या फिर एल्सर चिनाई कहते हैं। यह चिनाई में जोड़ महीन तथा समान मोटाई के होते हैं और पत्थरों का आकार कोने और बाहरी सतह पर जैसी बनाई जाती है, देखने के लिए चिनाई सुंदर लगती है। इनकी गणना उच्च कोटि की बनाई होती है। अतः हम क्या करते हैं कि इसका प्रयोग उच्चतम श्रेणी, उच्चतम उत्तम श्रेणी के भवनों को बनाने के लिए इसका प्रयोग होता है, इंजीनियर द्वारा इसका प्रयोग किया जाता है। गड़ाई के गड़ाई के स्तर के अनुसार एसलर चिनाई के वर्ग नीचे दिए गए हैं। एक उत्तम एसलर, मोटी या फिर हम बोलते हैं अधगढ़ चिनाई, या फिर पद जो हम कह रहे हैं कि पखदार, पखदार या फिर चैम्फर्ड एल्सर चिनाई। तो ये होती हैं हमारे पास एल्सर चिनाई के गुण। ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं फ्लेमिश बॉन्ड को चित्र सही समझाए। फ्लेमिश बॉन्ड क्या है? फ्लेमिश चाल यानी फ्लेमिश बॉन्ड। देखिए, इस चाल में एक ही रद्दे में बारी बारी हेडर तथा स्ट्रक्चर लगाए जाते हैं और दीवार के सभी रद्दों में यही क्रम अपनाया जाता है। फ्लैशिंग चाल में प्रत्येक रद्दा हेडर तथा स्ट्रेचर से आरंभ होगा, परंतु हेडर रद्दे में कोनिया के बाद मादा डेली यानी क्वीन क्लोजर लगी जा लग, लगाई जाती है और इससे सभी उदग्र जोड़ों की सततता स्वयं ही भंग ही होती है और फ्लेमिश चाल में बनी दीवार जो चित्र में दिखाई गई है इस तरीके की बन करके आती है। यह स्ट्रक्चर जो कि यहां पर दिखाया गया है। ठीक, चलिए नेक्स्ट है इंग्लिश बॉन्ड को चित्र सहित समझाइए। देखिए, जब सामने से देखने पर दीवार में एक रद्दे में सभी हेडर तथा उसके ऊपर वाले रद्दे में सभी स्ट्रक्चर हो तो उसे इंग्लिश बॉन्ड कहते हैं। एकांतर में सभी हेडर या स्ट्रक्चर होंगे और नीचे के रद्दे वाली स्ट्रक्चर ऊपर हेडर के ठीक बीच में होंगी। एक व दो ईंट की दीवार में यदि किसी रद्दे के सामने से स्ट्रक्चर दिखाई जा देते हैं तो उस रद्दे को ठीक पिछली सतह पर स्ट्रक्चर के सामने से स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं और उस रद्दे की ठीक पिछली सतह के स्ट्रक्चर ही लगी होती है और यही स्थिति हेडर रद्दे को भी होगी। नेक्स्ट है डेढ़ और ढाई ईंट मो ढाई इंच मोटी दीवारों में, डेढ़ और ढाई ईंट मोटी दीवारों में सामने वाले भाग में किसी रद्दे में स्ट्रक्चर दिखते हैं तो उसकी पिछली फलक पर ठीक उसी रद्दे में इसके विपरीत हेडर दिखाई देंगे। दो ईंट अथवा इससे अधिक मोटी दीवार में बाहरी फलक पर चाहे हेडर हो या स्ट्रक्चर, परंतु छोटे यानी कि भीतरी भाग में हेडर ही लगाया जाता है। देखिए जैसे ये एक ईंट मोटी 20 सेंटीमीटर दीवार इस तरीके से फिगर बनेगा, ध्यान से देखिएगा, ये 20 सेंटीमीटर है, 2 4 6 वाला रद्दा यहाँ पर इस तरीके से दिखाई देगा। ठीक है, नेक्स्ट है डेढ़ ईंट मोटी 30 सेंटीमीटर की दीवार, उसका फिगर आप इस तरीके से बनाओगे, यानी कि जो 30 सेंटीमीटर है उसका आधार से ऊपर को ऊंचाई रखेंगे जो यहाँ पर होगी इस तरीके से। नेक्स्ट है दो ईंट मोटी दीवार, तो आप ये देख लीजिए, आप फिगर आप बना करके देख लीजिए एक बार, क्योंकि ये फिगर आने वाले हैं, ये फिगर बना करके आने ही होंगे। ढाई ईंट मोटी 50 सेंटीमीटर की दीवार, यानी कि जो प्लान होता है इस तरीके से चलता है। इसे हम अंग्रेजी चाल की दीवारें भी कहते हैं, अंग्रेजी चाल की दीवारें या फिर उनका संगम प्लान। ठीक, इनका प्रयोग तो अंग्रेजी चाल अन्य सभी चालों से अधिक सरल अथवा सुदृढ़ होती हैं। अब सभी राजकीय निर्माण में अंग्रेजी चाल की अंग्रेजी चाल ही अपनाई जाती है और इस चाल में समय कम लगता है और दीवार के मध्य भाग में कभी तोड़ा नहीं जाता। ठीक है, तो इसी चाल में प्रत्येक मोटाई की दीवार मजबूत से बनाई जा सकती है। अंग्रेजी चाल में ईंटों की व्यवस्था कैसे की जाती है? तो विभिन्न मोटाई की दीवारों के लिए अंग्रेजी चाल में रद्दों की व्यवस्था चित्र पांच में दिखाई गई है।
ठीक, चिनाई में स्वतः ऊर्ध्वाधर जोड़ों को आगे पीछे करने के लिए कोनिया के ठीक बाद दीवार की दूरी मोटाई में मादा डो, डोली जो मतलब बोलते हैं मादा डेली क्वीन क्लोजर लगाई जाती है और जिसको चित्रों से रेखांकित करके दिखाया जाता है। अंग्रेजी चाल में बनी दीवार के चित्र जो हैं वो इस तरीके से होते हैं, जैसे कि आपको दिखाया जाए। ये अंग्रेजी चाल में दीवारों के दृश्य होंगे। ये क्वीन क्लोजर लगे हुए होंगे, यहाँ पर स्ट्रक्चर है और यहाँ पर ये हेडर है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर हेडर होंगे, स्ट्रक्चर और क्वीन क्लोजर इस तरीके से आपको दिखाई देंगे। ठीक है, इस फिगर को ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन बनता है, कूपन सीढ़ी का चित्र बनाइए। कूपन सीढ़ी का चित्र बनाइए और नामांकन करें तथा प्रत्येक भाग को बताइए। ठीक, तो कूपन सीढ़ी यानी कि खुला खुला कूपन सोपान, खुला कूपन सोपान की बात करेंगे, ओपन वेल स्टेयर। तो देखिए यह एक खुला प्रतिवर्ती सोपान होता है, परंतु दोनों विपरीत परिस्थितियों के, दोनों विपरीत पंक्तियों के मध्य पर्याप्त खाली स्थान छोड़ा जाता है। ऊपर से देखने पर यह खाली स्थान एक सूखे गहरे कुएं की भांति दिखाई देता है और जिसके चारों ओर श्रृंखला बंद कदमचे चक्कर लगते लगाते नजर आते हैं। कुएं की तरफ सोपान को फ्लाइट के अनुसार कम ऊंचाई के उपस्तंभ लगाकर सीढ़ी का जंगला बनाया जाता है, ठीक, ताकि कुएं में गिर जा गिर पड़ने का भय ही न रहे। कुएं में ऊपर डाली गई छत के उचित प्रकाश की व्यवस्था की जाती है, जिससे उसमें प्रकाश आता रहे और जिससे सोपान के कदमचों पर सीढ़ी रोकनी पड़ती है, जितना वहां पर कदम का जोर पड़ेगा। खुले कुएं का प्रयोग शिफ्ट लगाने के लिए होता है और सोपान कक्ष की चौड़ाई दोनों पंक्तियों की चौड़ाई और कुएं की चौड़ाई का योगफल होती है। दोनों पंक्तियों के संगम पर पूरी चौकी यानी कि हाफ स्पेस लोडिंग अथवा दो आधी चौकियां इस बारे में गश्त कर रही हैं। इस बारे में सार्वजनिक भवनों के लिए उत्तम रहता है। ठीक, यानी कि जो भी हमारे पास आधी चौकियां, कुएं की चौड़ाई, जो दो पंक्तियां संगम पूरी चौकी होती है, दो आधी चौकियां बना लेते हैं, तो कुएं की चौड़ाई के सामने कुछ कदमचों की व्यवस्था की जाती है। यथासंभव इस सोपान में घूमक कदमचों नहीं लगाए जाते, घूमक कदमचे नहीं होते हैं। इस सोपान में सार्वजनिक भवनों के लिए उत्तम रहता है यह सोपान जो हमने आपको बताया, खुला कूपन सोपान।
अब देखिए इस तरीके से इसका फिगर बनेगा, ध्यान से देखिए इसको। ये छत होती है, छत ये ऊपरी फर्श हम बोल सकते हैं। ये है हमारे पास ऊर्ध्वाधर खंड, ठीक है, ये हमारे पास ऊर्ध्वाधर खंड है, यानी कि इस तरीके से जाएगा, ठीक। भूमिगत फर्श यहाँ पर होगा और ये होगा हमारे पास चौकी दीवार के पास में। यहाँ से ये फिर से जाएगी इस तरीके से, ठीक। और ये है हस्त धरणी और इसको बोलते हैं हम चौकी, ये जो बनी हुई है। और ध्यान रखिएगा चौकी हम किसको बोलेंगे, जो ये हमने स्लेब डाला है, और ये होती है छत जिस पर हमें सीढ़ी के माध्यम से जाना है, ठीक है। तो आप इन फिगर को देख लीजिएगा, खुला कूपन जीना। नेक्स्ट आपके सामने आता है टीप बनाने के क्या उद्देश्य हैं। टीप बनाने के क्या उद्देश्य हैं, इसके विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं। तो टीप के उद्देश्य देखिए, जोड़ों की सामर्थ्य बढ़ाना, जो जोड़ होते हैं उनकी सामर्थ्य मजबूती को बढ़ाना होता है। टीप जोड़ों को जो चिनाई का कमजोर भाग होते हैं दृढ़ता प्रदान करती है और वर्षा, धूलि व वायु के प्रकोप से बचाती है। नेक्स्ट है नमी को दूर करना। अच्छी टीप चिनाई के जोड़ों में बाहरी जल तथा सीलन को घुसने से रोकती हैं, दीवार की सुंदरता बढ़ाती हैं। प्लास्टर करने से जहां दीवार के पत्थरों व ईंटों की प्रकृति प्राकृतिक सुंदरता व रंग रूप ढक जाता है, वहां जोड़ों में टीप करने से यह सुंदरता रंग रूप अधिक निखर जाता है। हीन चिनाई की प्रबल बनाना। मिट्टी गारे की चिनाई में जोड़ बहुत कमजोर होते हैं, टीप करने से वह जोड़ जल रोधक व मजबूत हो जाते हैं। फसलों की आवश्यक आकर्षक बनाना, फसलों फलकों को आवश्यक बनाना, जो फलक होते हैं यानी कि विभिन्न डिजाइनों की टीप कर, करके दीवार की बाहरी सतह को और अधिक आकर्षक बनाया जा सकता है। सफेदी पुताई से छुटकारा। टीप की गहराई सतहों पर सफेदी या फिर रंगीन पुताई करने की आवश्यकता नहीं होती। अधिक आयु, बहते जल के संपर्क में आने वाली दीवारों या स्तंभों या फिर फर्शों पर प्लास्टर अधिक समय तक टिक नहीं पाता और उखड़ने लगता है। अतः ऐसे स्थानों पर टीप उपयुक्त रहती है और टीप कार्य की आयु प्लास्टर से अधिक होती है। नेक्स्ट है टीप के मुख्य प्रकार। टीप के मुख्य प्रकार कौन कौन से हैं? सपाट या फिर फ्लश टीप। तो यह एक सरल प्रकार की टीप है और यह अधिकतम टीप चिनाई की दीवारों तथा फर्श पर अपनाई जाती है। जोड़ों में मसाला भरकर करनी में सपाट कर दिया जाता है और इस टीप पर धूल व वर्ष का कोई भी धूल व वर्षा का कोई भी जल अटैक नहीं कर पाता है, रुक जाता है और यह टीप काफ़ी टिकाऊ होती है और यह कम समय में ही हो जाती है। यू झुर्रीदार टीप।
जोड़ों में मसाला भरकर ज्वाइंट से अर्ध गोलाकार झिर्रियों को बना दिया जाता है और यह टीप सुंदर तथा मजबूत होती है क्योंकि मसाला जोड़ों में प्रेस हो जाता है, यानी कि दब जाता है। वी झिर्रीदार टीप, जोड़ों में मसाला भरकर ज्वाइंट से वी आकार की झिर्रियां बना दी जाती हैं। ये पत्थर ये पत्थर की उत्तम चिनाई में अपनाई जाती है। चाबीदार टीप क्या होती है? इसमें पूरे जोड़ की मोटाई में अर्ध गोलाकार झिर्री ज्वाइंटर से बने होते हैं और यह ईंट चिनाई में अधिक प्रयोग की जाती है। ठीक है। चौकीदार चकोर झिर्री टीप, चकोर झिर्री टीप का मतलब क्या है कि इसमें चकोर झिर्री पूरे जोड़ में बना दी जाती है। जब ईंट का पत्थर के किनारे सपाट हो तो इस टीप, यह टीप जो है देखने में सुंदर लगती है। और पंखी टीप क्या होती है? वाटर हेड या फिर स्ट्रंक, पंखी टीप। इस टीप में तिरछी होने के, यह इस टीप में तिरछी होने के कारण वर्षा का पानी जोड़ से तत्काल बाहर आ जाता है और यह देखने में सुंदर लगती है और यह पत्थर की चिनाई में अधिक प्रयोग होती है। ठीक है, इस तरीके से आप इनको लिखेंगे। नेक्स्ट है रैंडम खल चिनाई। रैंडम खल चिनाई क्या होती है, इसके बारे में हम पढ़ने। रैंडम खल चिनाई क्या है? देखिए, इस चिनाई में हथौड़े से झाड़े हुए पत्थर के मोटे मोटे भाटों को, जो मोटे बाट होते हैं, बिना छानबीन किए ढेर से उठा उठाकर गारे के बगैर दीवार में लगाया जाता है। गारे के बगैर दीवार में लगाया जाता है। ये भाटे एक दूसरे में फंसे रहने के कारण अपनी स्थिति में बने रहते हैं और रिक्तियों में छोटे पत्थर व कत्तर यानी कि पच्चर भर दिए जाते हैं और इस चिनाई को समर्थ मेसन की कार्यकुशलता पर निर्भर करती है। यह एक बहुत सस्ती तथा निम्न श्रेणी की चिनाई है, जैसे कि आप देख सकते हैं फिगर के माध्यम से। ठीक है, इस तरीके से आप फिगर बना दीजिएगा। नेक्स्ट है पत्थर एवं ईंट की चिनाई में अंतर क्या है। देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पत्थर एवं चीन जो ईंट है उसकी चिनाई में क्या अंतर है। एक तरफ है पत्थर की चिनाई, दूसरी तरफ है ईंट की चिनाई। तो यही देखते हैं। चिनाई खंड, पत्थर के खंडों यानी कि भाटों का कोई समान माप नहीं होता, यह बेडोल या उबड़ खाबड़ सतहों के होते हैं। ईंट समान माप की होती है, इसकी सतह सपाट, समतल तथा कोने तीखे होते हैं। उपलब्धता, पत्थर प्रकृति में सरलता से उपलब्ध हैं, परंतु इनको चट्टानों से निकालना तथा गढ़ाई करना कठिन पड़ता है। ईंट प्रकृति में उपलब्ध नहीं है, इनको जो है हम क्या करते हैं, इनको पाथना तथा भट्टों में पकाना पड़ता है और जिसके लिए काफी समय लग जाता है। दीवार की मोटाई, पत्थर की दीवार की मोटाई 35 सेंटीमीटर से कम मोटी नहीं बनाई बनाई जाती है, अतः ये दीवारें पर्याप्त स्थान घेरती हैं। ईंट की दीवार आधी इंच यानी कि 10 सेंटीमीटर मोटी तक बनाई जाती है, अतः दीवारें न्यूनतम स्थान घेरती हैं। हस्तन, पत्थर भारी होते हैं, उनको उठाकर दीवार टिकाने में कठिनाई होती है। ईंट अपने मापक के कारण पर्याप्त हल्की या फिर सुहस्त होती हैं, इनको आसानी से उठाकर दीवार में रखा जा सकता है। कारीगर चिनाई के लिए कुशल कारीगरों की आवश्यकता होती है। एक साधारण एक साधारण मिस्त्री भी संतोषजनक चिनाई कर लेता है ईंट में। पत्थर में क्या होता है, निर्माण विधि यानी कि पत्थरों को काटने, छांटने, गढ़ने तथा दीवार में सटीक बैठने के लिए क्या होता है, काफी समय लग जाता है। और ईंट की चिनाई में क्या होता है कि ईंटों को गढ़ने की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन ईंट चिनाई पत्थर ऊंचाई की तुलना भी शीघ्र बन जाती है। चाल, चाल की बात करें तो पत्थर की चिनाई में कोई मानक चाल अपनाने परेशानी नहीं होती, क्योंकि सभी पत्थर अलग-अलग माप के होते हैं। हेडर स्ट्रक्चर में अंतर कम रह जाता है। ईंट चिनाई के लिए कोई भी मानक चाल अपनाई जा सकती है। चाल अपनाने से पहले कार्यगति पकड़ लेता है और निर्माण शीघ्र पूर्ण होता है। जोड़, पत्थर के उसमें जोड़, इन चिनाई में सभी जोड़ों को समान मोटाई प्राप्त करना अधिक पड़ता है और ईंटों के मका, ईंटों के मानक मात्रक के लिए इसके कारण बिनाई यानी कि जो चिनाई होती है, ईंटों के मानक माप के कारण चिनाई के जोड़ समान तथा महीन रखे जाते हैं, जिससे कि वो साफ सुथरे और सुंदर दिखे। नेक्स्ट होता है आवासीय भवन के निर्माण भागों की सूची बनाएँ तथा उनकी परिभाषाएँ लिखें। तो पहला है हमारे पास नींव, दूसरा है कुर्सी या प्लिंथ, तीसरा है सील रोक रद्दा, अधिचर अधिरचना दीवारें, खंबे व प्रस्तंभ और डाट लिंटल या फिर धूप अवरोधक, फर्श, छत, मुंडेरे और यहाँ पर जाता है सोपान तथा जीना, दरवाजे, खिड़कियाँ या फिर रोशनदान, इन सभी का हमें जो है इन ये भवन के घटक होंगे, सभी भवन के घटक होंगे, जल्दी याद कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है नींव। नींव को हम कैसे लिखेंगे? संरचना या संरचना का वह भाग जो भूमि तल से नीचे बनाया जाता है और अधिरचना का भार नीचे सतह पर मृदा स्थानांतरित करता है और नींव कहलाता है। कुर्सी या स्लिप, कुर्सी या प्लिथ क्या है? कुर्सी या फिर हम बोल सकते हैं प्लिथ। भवनों के निर्माण वर्षा जल, बाढ़, धूल, मिट्टी व छोटे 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 मोटे रंग रेंगते वालों कीड़े मकोड़े को घुसने से रोकने के लिए भवन का फर्श भूमि तल से कुछ ऊपर बनाया जाता है, ठीक है। फर्श तथा भूमि तल के बीच दीवारों की जो ऊंचाई होती है वह भवन की कुर्सी कहते हैं, ठीक है। कुर्सी भवन की सुंदरता बढ़ाती है और इसे भव जो है भव्यता प्रदान करती है। और भवन की निम्न निकासी यानी कि जिसे बोलते हैं ड्रेनेज के कारण भी मूसल यानी कि हम बोलते हैं भू, भूतल बोलते हैं, ठीक है। भूतल फर्श तथा भूमि से कुछ ऊंचा होना आवश्यक है। जो भूतल है फर्श का वह भूमि से कुछ ऊंचा होना बहुत जरूरी है, ठीक है। देखिए जैसे कि यह हम, हमारे पास ये दिखाया गया है, एक बहुतली भवन की बाहरी दीवार की अनुप्रस्थ काट कोपिंग से नींव तक, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको दिखाया जाएगा, आप इस तरीके से देखिएगा, आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से ये आपको एक ही बार में पूरा फिगर दिख जाएगा, ठीक, क्लियर है। तो ऐसे आप इसको देखिएगा, इस फिगर को आप एक बार बना लीजिएगा, ये आपके याद हो जाएगा कैसे कैसे किस तरीके से। यह एक बहुतली भवन की बाहरी दीवार के अनुप्रस्थ काट है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपके सामने आता है सील रोक रद्दा, डैम्प प्रूफ कोर्स। तो कोशिकीय क्रिया तथा अन्य कारणों से अवभूमि की नमी निम्न तथा प्लिंथ से होकर उस ऊपर दीवार तथा भवन के मध्य भागों में चढ़ने लगती है, जिसे सीलन कहते हैं। सीलन के कारण दीवारों पर बदनुमा धब्बे पड़ जाते हैं और फिटिंग नष्ट होने लगती है। सीलन को ऊपरी चढ़ने से रोक, ऊपर चढ़ने से रोकने के लिए कुर्सी तल पर सील रोक रद्दा लगाया जाता है। स्टूडेंट्स जो भी हमारी वीडियो देख रहे हैं वो पहले वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा, शेयर, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। काफ़ी देर हो गई है बोलते हुए, गला भी दवा, जवाब दे चुका है। बस आपके लिए ही हम थोड़ा मेहनत कर रहे हैं और आप हमारे लिए थोड़ा सा मेहनत कर दीजिए। केवल वीडियो को शेयर कर दीजिए दोस्तों, वीडियो को शेयर करें जितना भी आपसे शेयर हो सके, आपके ग्रुप में, आपके टेलीग्राम चैनल में, जहां पर भी आपको इस, इस साइट के बच्चे दिखें, आप जो है वहां पर शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट आपके सामने है अधिरचना, दीवारें या फिर प्रस्तंभ। तो छत को आधार प्रदान करने के लिए दीवारें व खंभे निर्मित किए जाते हैं और भारी धरन व छत कैंचियों के सिरों पर बरामदों में प्रवेश द्वार जिसे हम बोलते हैं, उनके लिए प्रस्तंभों का निर्माण किया जाता है और इसका निर्माण दीवारों की भांति ही होता है, परंतु यह आकृति में आयताकार, वर्गाकार या फिर गोलाकार बनाए जाते हैं और ये ईंट तथा पत्थर की चिनाई के अथवा प्रबलित सीमेंट कंक्रीट के भी बनाए जाते हैं। दीवारों या प्रस्तंभों की मोटाई इन पर पड़ने वाले चल तथा प्रचल के जो भी हमारे पास यहाँ पर दीवार है उसके चल तथा अचल भार के अनुसार रखी जाती है। हार्ट तथा लिंटल, ठीक है, तो देखिए हार्ट नहीं है, डाट है ये, डाट तथा लिंटल या फिर बोल सकते हैं डाट या फिर मेहराब। तो दीवारों के खुले होने को पाटने के लिए वक्राकार आकृति में बिनाई कर, करने यानी कि बिनाई करके जो भी हमारे पास है, ठीक है, चिनाई होती है, मिस्त्री लोग चिनाई करते हैं, उसको हमें ध्यान रखना है कैसे। सिविल इंजीनियरिंग का यह सब्जेक्ट जो है भवन निर्माण इसी पर आधारित है, कैसे चिनाई की जाती है, कैसे कितना रेशो का मसाला चाहिए, ठीक है। तो देखिएगा, दीवारों के खुले द्वारों को पाटने के लिए वक्राकार आकृति में चिनाई करके जो व्यवस्था की जाती है उसे डाट या फिर बहराव मेहराब कहते हैं, ठीक है। आकृति के अनुसार डाटें अनेक प्रकार की होती हैं, एक तो अर्धगोलाकार, वृत्तखंड, समबाहु, दीर्घवृत्ताकार या फिर परवलयाकार इत्यादि।
लिंटल क्या है? देखिए इसका एक एग्जाम्पल भी दिया गया, डॉट निर्माण के कठिनाई को देखते हुए अब इसका निर्माण वास्तु वास्तुकला की दृष्टि से किया जाता है। लिंटल क्या है? दीवारों में छोड़े गए खुले द्वारों जैसे दरवाजे, खिड़कियां आदि को पाटने के लिए यह चिनाई ऊपर उठाने के लिए इनके ऊपर जो विशेष क्षैतिज पट्टियां क्षैतिज पट्टियां डाली जाती हैं उसे लिंटल कहते हैं। यह लकड़ी का पाटा या फिर पत्थर की पहुंचा पत्थर की पट्टियां या फिर प्रबलित सीमेंट कंक्रीट का होता है और इसे सरदल भी कहते हैं, सरदल नाम कहते हैं, सरदल कहते हैं। लिंटल पूर्व निर्मित अथवा स्थल निर्मित भी हो सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इस तरीके से देखिएगा, ये हमारे पास डाइट और लिंटल ये अलग अलग बनाते हुए फिगर दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो आप अलग अलग बना करके आइएगा। यहाँ पर ये है हमारे पास लिंटल और ये है हमारे पास डाट। ठीक है, तो ये देखिएगा ये लिंटल है तो इसका जो है भार होगा कुछ लोड, और ये जो है ये हमारे पास एक मेहराब यानी कि डाट है, तो इसको हम बोल सकते हैं एक लोड जो इस पर आता है। ठीक, तो डाट तथा लिंटल के दोनों के फिगर हम आपके सामने हैं, तो आप सही तरीके से इसको साफ सुथरा बना करके आइएगा। नेक्स्ट आपके सामने है देखिएगा धूप अवरोधक या फिर सनडोश। कहने का मतलब यह है कि बाहरी दीवारों में बने दरवाजे पर खिड़कियों में वर्षा जल या फिर धूप कमरे के अंदर घुसने लगती है, तो इसके आगे धूप अवरोधक सनसेट या फिर 30 से 40 से 60, 30 से 30 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर बाहर निकले रहते हैं और इनकी ऊपरी बनावट व ढाल इस प्रकार होती है जिससे वर्षा जल मुख्य दीवार की तरफ न जाने पाए। ठीक है, फर्श की बात करें तो यहाँ पर भूमि तल से कुछ ऊपर कुर्सी के पास जो समतल ठोस प्लेटफॉर्म बनाया जाता है उसे फर्श कहते हैं। भवन की ऊपरी मंजिलों के लिए अगर लग अगर अलग अलग फर्श डाले जाते हैं तो इसको कई तलों में विभक्त करते हैं। भूमि तल के पास वाला फर्श भूतल फर्श कहलाता है और ऊपर के सभी फर्श उस ऊपरी फर्श क्या कहलाते हैं, उसके उसके कहलाते हैं फर्श तहखाना, या फिर हम कहते हैं फर्श हो गया, तहखाना हो गया। ठीक है, तो ये सभी के हम क्या हो गए, ऊपरी फर्श कहते हैं जो भी इसके इनके ऊपर डलते हैं। ठीक है, फर्श लकड़ी, ईंट, पत्थर या फिर सीमेंट कंक्रीट के बनाए जाते हैं और फर्श साफ, समतल, कठोर, सुंदर, टिकाऊ व सस्ते और फिर शीत रोधक होने चाहिए। ऐसे नहीं कि आप जो है अपने आपने निर्माण भी किया और निर्माण करने पर भी आपके जो फर्श हैं वो साफ सुथरा, समतल, कठोर, सुंदर, टिकाऊ नहीं है। ठीक है, उसमें सीलन आ रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
ठीक है, नेक्स्ट है छत। तो वर्षा, धूप तथा ठंड से बचने के लिए कमरे की दीवारों के ऊपर छत डाली जाती है और इस और यह क्या कहता है, भवन के फर्शों पर सबसे ऊपरी रचना होती है। ठीक है, समतल या फिर चपटी छत। देखिएगा, जब छत की ढाल 10 डिग्री सेंटीग्रेड तथा इससे कम होती है तो इसे चपटी छत कहते हैं। चपटी छत का ऊपर चपटी छत का ऊपर का खुला तथा समतल स्थान सोने, बैठने इत्यादि के काम आता है और अतः यह छत आवासीय भवनों के लिए अधिक बनाई जाती है। कम वर्षा वाले तथा कम क्षेत्रों में चपटी छत ऊपर रहती है, क्योंकि इससे कमरे गर्म, कमरे में गर्मी, कमरे जो गर्मी में ठंडे रहते हैं और जब चपटी छत का इस्तेमाल उठने बैठने के लिए करना हो तब इस पर पहुंचने के लिए जीना लगाना आवश्यक होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप इनको लिखेंगे। ठीक, जैसे कि आपकी ये बालू या फिर तिरछी छत है, देखिए ये घर है, इस पर जो है ये ढालू छत डाली गई है। ढालू छत क्यों डाली गई है? क्योंकि जिससे कि वर्षा का पानी इस पर ना रुक सके और यह जो है टपक ना सके। ठीक है, और इसमें ज़्यादा सीलन भी नहीं आती है। आप इस फिगर को ध्यान रखिएगा, आप इस फिगर को बना सकते हैं एग्जाम में। ठीक है, नेक्स्ट आता है दीवारों में ईंट रखने की विधि समझाइए। दीवारों में ईंट रखने की विधि, निर्माण करने की विधि क्या है? देखिए, ईंटों की दीवार के निर्माण की प्रक्रिया, ईंटों का चयन किस प्रकार करना है। तो दीवार के अग्रभाग में साफ सतह या फिर सीधे किनारों वाली पूर्ण पक्की हुई ईंट का प्रयोग करना चाहिए और ईंटों के प्रयोग करने से पहले अच्छे प्रकार के पानी में भिगो लेना चाहिए। सीमेंट मसाले की उतनी ही मात्रा बनानी चाहिए जो आधे घंटे के अंदर दीवार पर इस्तेमाल हो जाए, क्योंकि इसके पश्चात सीमेंट जो है मसाला सेट होने लगता है और वह जो है इतना मजबूत नहीं रहता। ठीक है, तो याद याद कर लीजिएगा इसे। इसे बात करते हैं पहला रद्दा लगाना। कंक्रीट आधार के ऊपर ईंट चिनाई शुरू की जाती है और कंक्रीट सतह पर दीवार की मोटाई के बराबर करनी से मसाला फैलाया जाता है। मसाले की मोटाई जोड़ मोटाई के अनुसार अधिक रखी जाती है। सर्वप्रथम दीवार के दोनों सिरों पर ईंट लगाई जाती है, जिसमें दीवार के सत्य सिधाई सत्य सिधाई या फिर रद्दा तल का भान करती है, यानी कि जिसको हम बोलते हैं सूत बांधते हैं। ठीक है, ये सभी प्रोसेस आपको पता होगा। ठीक है, आप इस तरीके से लिख लीजिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं, काफी ज्यादा समय हो चुका है इंपोर्टेंस करने में। ठीक है, तो ईंट रद्दे लगाने की विधि जो है आप यहाँ पर समझ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर है मसाला, मसाला है, ये ईंट का खंड है और ये कंक्रीट है। ठीक है, ये तीसरा रद्दा, दूसरा रद्दा, पहला रद्दा, इस तरीके से आप जो है चिनाई करते हैं। ठीक, जैसे कि यहाँ से यहाँ पर तो बीच में हम जो है इसको बना देंगे, दूसरा हम यहाँ पर इसको बना देंगे, तीसरा हम यहाँ पर तो इसके बीच में बना देंगे। ठीक है, यानी दोनों तरफ ईंट रखते हैं, फिर सोत बांध देते हैं और उसके बाद जो है हम ईंट रखना स्टार्ट करते हैं। तो ये सभी आपको पता होगा, लिख देंगे।
ठीक है, दूसरा रद्दा लगाने में कैसा होता है कि चिनाई में ईंटों का दिल्ला या फिर डिब्बी ऊपर को रखी जाती है और इसमें अच्छे प्रकार से मसाला भर दिया जाता है ताकि दोनों रद्दों में उचित अभिलाग यानी कि पकड़ बन जाए। दीवार की मोटाई जब एक ईंट से बहुत अधिक हो तो उसके सामने एक पीछे की फलकों में ईंट लगाई जानी चाहिए और उसके बाद भरत यानी कि हियरिंग चिनाई की जाती है। ठीक है, इस तरीके से आप लिख लीजिएगा, ये सभी आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन बनेगा, निर्माण के दौरान भवन में आई नमी भवन को किस प्रकार प्रभावित करती है, विस्तार समझाइए। नमी के ऊपर एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। निर्माण के समय भवन में आई नमी के दुष्प्रभाव, चिनाई पर उसका दुष्प्रभाव पड़ता है क्या? सीलनग्रस्त दीवारों की ईंटों व पत्थरों पर सफेद लवण इकट्ठे हो जाते हैं जो रासायनिक क्रिया के कारण चिनाई को नष्ट कर देते हैं। प्लास्टर पर देखिए, सीलन के दीवारों पर का प्लास्टर गीला रहता है और भूरकर नीचे गिरने लगता है। प्लास्टर का बदनुमा धब्बे दिखाई देने लगते हैं जिसे हम लोना कहते हैं। सफेदी पुताई पर देखिए, सीलन की दीवारों पर की को सीलन की दीवारों पर की गई पुताई वह डिस्टेम्पर नष्ट होने लगते हैं और पपड़ी के रूप में उखड़ने लगते हैं। फर्श पर सीलन का क्या प्रभाव पड़ेगा? फर्श की ऊपरी सतह क्षतिग्रस्त हो जाती है और उस पर रखी वस्तुएं सीलन से प्रभावित हो जाती हैं। लकड़ी का लकड़ी कार्य पर सीलन के दरवाजे, खिड़कियों की चौखटें, पल्ले तथा अन्य लकड़ी की फिटिंग देरी से हो मतलब देरी से हो जाती, टेढ़ी हो जाती है और देर से होती है। अगर हम आगे जाकर के भी उसकी जो है देखभाल करते हैं तो वो उसमें जो है काफ़ी ज़्यादा देर हो जाती है और फिर बाद में हम उसकी देखभाल नहीं कर पाते, उसको ठीक नहीं कर पाते हैं। तो सीलन के दरवाजे, खिड़कियों, चौखटें जो है खराब हो जाती हैं। पल्ले पर अन्य लकड़ी पर फिटिंग जो है उसकी टेढ़ी हो जाती है, फिटिंग कमजोर हो जाती है और गलने लगती है। धातु की फिटिंग पर, लोहे की फिटिंग पर जंग लग जाता है नमी के कारण और उसका संक्षारण होने लगता है। विद्युत फिटिंग पर बिजली की फिटिंग, तारें, बेट जो है हमारे पास बेटन आदि गल सड़कर नष्ट हो जाती हैं और शॉर्ट सर्किट हो जाता है। यानी कि जो बिजली के तार होते हैं अंदर दीवारों में नमी के कारण जो है वह शॉर्ट सर्किट हो जाता है, वे नष्ट हो जाती हैं। ठीक है, नमी के दुष्प्रभाव। एक आता है धातु की फिटिंग पर, लोहे की फिटिंग जंग लगकर नष्ट हो जाती है। पेंट कार्य पर लकड़ी व लोहे पर किया गया पेंट जो है खराब हो जाता है और पपड़ी बनकर गिरने लगता है। ठीक है, प्रबलन छड़ों पर जब प्रबलन कंक्रीट के प्रस्तंभ धरण स्लैब आदि में नमी घुस जाती है तो इसके भीतर दबा जो दबाव है उसमें की गई इस्पातीय छड़ों को जंग लगने लगता है और उसका कंक्रीट से अभिलाग यानी कि प्रतिस्थापन हो जाता है, समाप्त हो जाता है, यानी कि लगाव। ठीक है, उपकरणों या उपकरणों तथा यंत्रों पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है इसको भी आप देख लीजिएगा।
सीलन से मशीन, यंत्रों व उपकरणों को जंग लग जाता है, जिसके कारण उनकी कार्यक्षमता घट जाती है और उनकी जो है आयु कम हो जाती है। नेक्स्ट है लकड़ी की सतह पर पेंटिंग। देखिए, पेंट करने से पहले सतह की रेगमार से रगड़ लेना चाहिए। ठीक है, इस पर टिप्पणी आई है, लकड़ी की सतह पर पेंटिंग कैसे करें। तो लकड़ी की सतह पर पहले रेगमार से रगड़ कर साफ व समतल कर लेना चाहिए और सतह की दरारों में पेरिस प्लास्टर भर देना चाहिए। सतह पर पहले क्षार क्षार सह पदार्थ का प्राइमिंग कोट किया जाता है और प्राइमर के सूख जाने पर वांछित शेड का पेंट किया जाता है। सामान्य व एक रूप सतह प्राप्त करने के लिए पेंट के दो अथवा तीन कोट किए जाते हैं। नेक्स्ट है आपके सामने यांत्रिक वातावरण। यांत्रिक वातावरण यानी कि कृत्रिम यांत्रिक वातावरण क्या है? भवन में ताजी वायु का आगमन तभी हो जा तभी हो सकता है जब बाहर सही दिशा वाली हवा चाल यानी कि चल रही हो, सही दिशा वाली हवा चल रही हो। जैसे कि हमने पूर्व को बनाया है तो पूर्व से पश्चिम की ओर हवा चल रही है तो भवन में हवा का प्रवेश हो जाएगा। ठीक है, भवन के बाहरी तथा भीतरी तापमानों में अंतर हो और फिर भी यह आवश्यक नहीं है कि बाहर से आने वाली हवा भवन के सभी कमरों में और कमरे के सभी कोनों में पहुंचती रहे। ऐसी स्थिति में प्राकृतिक संवातन पर निर्भर नहीं रहा जा सकता। यह बाहर पता, यह बाहर जो है, यह बाहर तक नहीं हिल रहे, यह बाहर पत्ते तक नहीं हिल रहे हैं, तो यह हम हवा का कैसे विश्वास करें कि यह कोने कोने तक पहुंचेगी। ठीक, तो जब बाहर पत्ता तक नहीं हिल रहा है तो कमरे के भीतर बैठा व्यक्ति प्राकृतिक संवातन पर कैसे निर्भर रह सकता है। ऐसी स्थिति में कृत्रिम संवातन, जिसे यांत्रिक एवं पंखा संवातन भी कहते हैं, उसका ही आश्रय यानी कि उसका ही सहारा लेना पड़ता है। नेक्स्ट आपके सामने है अग्निशामक उपकरण। अग्निशामक उपकरण क्या है? देखिए, अग्निशामक कार्य में निम्न उप उपस्कर, जिसे हम बोलते हैं अग्निशामक कार्य में निम्न उपस्कर, उपस्कर है ये जो है लिखा हुआ है उपस्कर, ये वाला ध्यान रखिएगा उपस्कर। ठीक है, यानी कि अग्निशामक कार्य में उपस्कर बड़े उपयोगी सिद्ध होते हैं, अतः इनको स्थायी रूप से भवनों में स्थापित कर देना उत्तम रहता है। पहला है आग की सूचना देने वाले संकेतक यानी कि अलार्म। दूसरा है हस्तचालित अग्निशामक। तीसरा है आंतरिक अग्नि हाइड्रेंट। चौथा है जलाशय व गीली राइजर प्रणाली। तीसरा है स्वतः छिड़काव प्रणाली। तो इसमें ये अग्निशामक जो उपकरण है इनको हम यहाँ पर बताते हैं। यानी कि जैसे कि अगर भवन में आग लगती है तो अलार्म बज जाता है। ठीक है, हस्तचलित अग्निशामक यानी कि मैनुअल फायर एक्सटिंग्विशर होता है, आंतरिक अग्नि हाइड्रेंट होता है और यहाँ पर जलाशय व गिली राइजर प्रणाली भी यूज की जाती है। ठीक है, स्वतः छिड़काव प्रणाली यानी कि जैसे ही अगर मकान में किसी कमरे में आग लगती है तो वहां पर स्वतः छिड़काव प्रणाली, स्वतः पानी का छिड़काव हो जाता है, यानी कि वहां पर सेंसर लगे होते हैं। तो ये है अग्निशामक उपकरण। ठीक है, नेक्स्ट आपके सामने है आग की सूचना देने वाले संकेतक यानी कि अलार्म कैसे काम करते हैं। अग्नि भय संकेतक, ठीक है, भवन के मुख्य द्वार सोपान व उचित स्थान पर लगाने चाहिए। ये अलार्म अग्रचलित दो प्रकार के होते हैं। स्वतः चलित अलार्म होता है एक तो, यानी कि यह अलार्म आग के धुआं या फिर ऊष्मा के प्रभावित होकर कार्य करते हैं और नियंत्रक कक्ष की को आग भड़कने से, आग भड़कते ही संकेत भेजते हैं, या फिर हम कहते हैं कि सीमवर्ती, सीम, समीपवर्ती अग्निशामक कार्यालय को सूचित करते हैं। और यह साइमन जिसको हम बोलते हैं, सायरन जिसको अलार्म बोलते हैं, ठीक है, सायरन विशेष प्रकार की ध्वनि निकालते हैं ताकि नियंत्रण कक्ष या फिर अग्निशामक कर्मचारी आग लगने की सूचना पा सकें। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां, मिलों व बहुतली भवनों में प्राय स्वतः चलित अलार्म लगाए जाते हैं। हाथों से बच, हाथों के बजाय, हाथों से बजाने वाले अलार्म कौन से होते हैं? देखिए, इसके लिए घंटा, कॉल पॉइंट अथवा अन्य साधन जो विशेष प्रकार की ध्वनि निकालते हैं मुख्य द्वार के पास लटकाए जा सकते हैं। ठीक है, जिसे आगे लगाए जाते हैं और चौकीदार अथवा अन्य व्यक्ति द्वारा बजाकर संचा, जो संचालित करके भवनवासियों को सूचना दी जाती है। ठीक है, ये होता है हमारे पास अग्निशामक उपकरण। तो इस तरीके से आप इस कंप्लीट सिलेबस को तैयार कीजिएगा। दोस्तों, काफी ज्यादा मुश्किल है इतनी देर लगातार बोलना, तो गला भी जवाब दे चुका है, लेकिन आपके लिए दोस्तों, आपके लिए केवल सिर्फ मेहनत करते हैं और आप भी हमें सपोर्ट करते हैं, ऐसी बात नहीं है, आप हमें काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़रा एक बार दिल से शेयर कर दीजिए दोस्तों, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि हमारे ये यूट्यूब फैमिली, हमारी सभी की ये यूट्यूब फैमिली ज़्यादा बढ़ सके। अभी ज़्यादा नहीं बढ़ी है, जिससे कि हम जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इस पर जो है जुड़े नहीं हैं। तो सभी लोग आपके साथ के सभी जो स्टूडेंट्स हैं वो इससे जुड़ जाएं और हमारी यूट्यूब फैमिली जो है बढ़ोतरी हो। इसके लिए बस एक बार आप दिल से शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। जैसे हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, बस एक बार आप अपने मोबाइल से शेयर कर दीजिएगा, ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, जो भी आपके दोस्त हैं उनको शेयर कर दीजिएगा। बस यही आपके लिए उम्मीद करके ये वीडियो बनाई है और यह उम्मीद, यह उम्मीद नहीं, हमारा विश्वास है कि आप यह काम जरूर करेंगे। और देख लेना, आपका यह एग्ज़ाम एक ऐसा एग्ज़ाम होगा जिसमें कि आपको लगेगा कि हाँ, हम यहाँ पर जब हम डरते थे, हम काफ़ी ज़्यादा डरते थे इस एग्ज़ाम को देने के कारण, और कारण क्या था? कारण यह है कि बैक लगने से बच्चा डरता है। लेकिन आज के इस वीडियो से गारंटी है दोस्तों कि आपकी बैक लगना आप भूल जाइए। इस सब्जेक्ट में आपकी कभी बैक नहीं आएगी। केवल आप इस वीडियो को ध्यान से रट लीजिएगा, देख लीजिएगा किसी तरीके से दो या तीन बार, और आप इस एग्जाम में पार हो जाएंगे। Thank you, thanks for watching.